Hello everyone, welcome back to StudyIQ Judiciary. This is me Vasu Dev Monga and as usual, uh, जो हमारी लीगल Current Affairs की क्लास होती है रेगुलर नाइन ए एम पे, तो फॉर नेक्स्ट टू डेज आपकी ये क्लास नहीं होगी because we are going to complete the Hindu Succession Act. जैसे कि आप सब लोग डिमांड कर रहे थे कि सर Hindu Succession Act और हिंदू मैरिज एक्ट कंप्लीट करवा दो, तो Hindu Succession Act आगे आने वाले दो दिनों में आपको पूरा का पूरा दो दो घंटे के लेक्चर्स में आपको कंप्लीट करवाया जाएगा, राइट। तो आज की क्लास में आप लोग ये लेक्चर को कंप्लीट करोगे। एंड आप सभी लोगों के लिए इंफॉर्मेशन है कि जो लोग StudyIQ Judiciary के लाइव फाउंडेशन बैच में एनरोल करना चाहते हैं तो आपका बैच शुरुआत हो रहा है सेवनटीन्थ ऑफ सेवनटीन्थ ऑफ फरवरी से एक नया बैच शुरू हो रहा है। और उससे भी अच्छी न्यूज़ ये है कि आप लोग देख सकते हो कि यहाँ पे आपको StudyIQ Judiciary के लाइव फाउंडेशन बैच नंबर फाइव पे, बैच नंबर फाइव पे आपको बसंत पंचमी की सेल के ऊपर आपको पूरा का पूरा ये कोर्स आपको twenty two thousand four double nine में आपको मिल रहा है। और ये मिलेगा कब आपको? जब आपको ये कोड यूज करना होता है डी ई वी देव, आप ये कोड यूज करोगे देव, एंड then आपको ये पूरा का पूरा कोर्स twenty two thousand four double nine में मिल जाएगा, right. And again I am repeating this कि जो आपकी लीगल Current Affairs की जो क्लास होती है वी विल रिज्यूम इट, ये हम लोग आगे आने वाले दो दिन में फिर से इसको रिज्यूम कर देंगे। And till then Hindu Succession Act की अपनी पूरी की पूरी तैयारी कर लीजिए, जो जो भी हरियाणा की तैयारी कर रहे हैं उन सभी के लिए भी। एंड ऑल्सो हरियाणा से याद आया, आप सब लोगों को ये भी इन्फॉर्म कर देता हूं मैं that as we guys know Haryana Judiciary का एग्जाम आपका थर्ड ऑफ मार्च को है। एंड ऑलरेडी हम लोगों ने StudyIQ Judiciary की टीम ने आप लोगों के लिए दो बार क्रैश कोर्स लॉन्च कर दिया था। And now because of the huge demand, अभी भी बच्चे डिमांड कर रहे थे, तो अब हम लोगों ने आप, आप लोगों के लिए एक Haryana Judiciary का क्रैश कोर्स एक और लॉन्च किया है जो कि झारखंड जुडिशरी के क्रैश कोर्स के साथ ही होगा। और ये सारा का सारा कोर्स आपका प्रीलिम्स बेस्ड होगा और इसमें आपको लाइव क्लासेस नहीं मिलेंगी, वीडियोस ऑन डिमांड मिलेंगी, क्योंकि ऑलरेडी हमने क्रैश कोर्स कंप्लीट करवा दिया है आप लोगों को। एंड आपके एग्जाम में अब यहाँ पे लगभग बीस दिन रह गए हैं, लगभग आपके पास बीस दिन है। तो अगर आप लोग अभी भी क्रैश कोर्स के थ्रू तैयारी करना चाहते हो अपनी पूरी की पूरी, क्योंकि वीडियोस ऑलरेडी आपको रिकॉर्डेड मिलेंगी, आप जब भी चाहो अपनी क्लासेस को देख सकते हो, चाहे आप लोग हरियाणा की तैयारी कर रहे हो चाहे झारखंड की तैयारी कर रहे हो। Haryana Judiciary and the.
Jharkhand judiciary. तो आप अगर इन दोनों की तैयारी कर रहे हो तो आप लोग इस क्रैश कोर्स को बाय कर सकते हो and the price is only and only 3499। और आपको कोड यूज करना है DEV देव, इस कोड को यूज करना है and you can enroll in this crash course, right. Again I am repeating कि अगर आप लोग बसंत पंचमी की सेल का फायदा उठाना चाहते हो तो आप जल्दी से जल्दी इस कोर्स में एनरोल कर सकते हो। सेवनटीन्थ फेब से आपका ये बैच शुरू हो जाएगा और आपकी ये सेल अब चल रही है और इस सेल आपकी चल रही है till the fourteenth of the February, यानी कि वैलेंटाइंस डे तक, डे वाले दिन तक, राइट। उस दिन आपकी बसंत पंचमी भी है एंड सेम ये पूरा का पूरा कोर्स आपको 22,499 में आपको मिल जाएगा। Now enjoy the Hindu Succession Act की पूरी की पूरी क्लासेस आप लोग अब एंजॉय करो एंड अपने नोट्स बनाओ अच्छे से। एक एक चीज आपको Hindu Succession Act में कंप्लीट, कंप्लीट आपको Hindu Succession Act में सिलेबस के कंसेप्चुअल क्लैरिटी के साथ साथ यहाँ पे केस लॉस भी कवर करवाए जाएंगे along with the bare act, bare act. All right then, all the best. आगे आप, आप लोग आके Hindu Succession Act को एंजॉय कीजिए।
I am Vasu Dev Monga and I welcome you to StudyIQ Judiciary. And I also welcome you to the series of the Hindu Succession Act. From today onwards, we are going to understand the whole Hindu Succession Act 1956. आप मेरे साथ यहाँ पे आज Hindu Succession Act को शुरू करो। मैं दावा करके बोल रहा हूं कि एक एक कंसेप्ट, सिंगल सिंगल कंसेप्ट, चाहे जितना ही मर्जी डीप हो जाए, मैं सारा का सारा आपको यहाँ पे कवर करवाऊंगा। आपको कंटेंट भी पूरा मिलेगा, अंडरस्टैंडिंग भी आपकी पूरी जाएगी। बट मेरी आप लोगों ने पहले एक बात मानी है कि अभी यहां से लेक्चर शुरू होने से पहले जितना भी मैं कुछ बोलूंगा वो सब कुछ आपको नोटबुक में लिखना है। जो आपको कंटेंट प्रोवाइड होगा वो तो है ही आपके पास, वो तो आपके पास पीपीटी आई जाएगी। बट मैं क्या आपको बोल रहा हूं कि पीपीटी तो आपके पास आ जाएगी, बट जो भी यहां पे लिखा हुआ है वो आपको अपनी नोटबुक में भी लिखना है साथ साथ, because मैं जिस स्पीड पे करवाऊंगा थोड़ा स्लो भी चलूंगा कि आपको एक एक चीज समझ आए। Because Hindu Succession Act क्या है ना, बहुत टेक्निकल है कि प्रॉपर्टी किस तरह से आपस में डिवाइड हो रही है, कौन कौन यहाँ पे जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी का पार्ट होगा या फिर कौन कौन यहाँ पे कोपार्सनरी प्रॉपर्टी का पार्ट होगा। And there are lot of amendments also in this, right? So we will cover everything entirely, every single part of this Hindu Succession Act we will cover. But आप लोगों को यहाँ पे अपनी नोटबुक उठा लेनी है, और अगर आप लोग ये कोप अप कर सकते हो कि आप दो पेन यूज कर सको, दो पेन यूज कर लो, maybe red and black use कर लो या ब्लू एंड ब्लैक यूज कर लो। One is for the PPT part, जो मैंने यहाँ पे आपको दिया होगा उसको ब्लू पेन में लिखो, एंड वन is जो कि मैं आपको बोलूंगा, because जो भी यहाँ पे आपको टीचर बोल रहा है वो सब कुछ कंटेंट में तो नहीं मिल सकता, because बहुत कुछ तो हम यहाँ पे पढ़ाते पढ़ाते बोलते हैं ना, राइट। जो कुछ कुछ एग्जाम्पल्स तो यहाँ पे बैठे खड़े खड़े यहाँ पे हम, हम आपको दे देते हैं, वो सब कुछ आपने अलग से नोट डाउन करते रहना है। Because मेरा यहाँ पे मकसद क्या है ना कि जब भी आप अपना दोबारा रजिस्टर रीड करो ना, आपको ऑलरेडी आता हो, आपको पता हो कि भाई सर ने एक एग्जांपल ऐसी दी थी जो मैंने अलग से अलग से ब्लैक पेन में लिखी हुई है। मतलब जब आप अपनी नोटबुक को बाद में रीड करोगे ना एग्जाम से, बस पेज पलटने हो, कि सब आता है। And that is what my aim is कि कल को अगर आप भी बोलो कि Hindu Succession Act कहां से पढ़ा था, तो Vasu Dev Monga सर से पढ़ा था, उन्हीं से जाके पढ़िए, right. And I promise you कि यहां पे Hindu Succession Act में आपको एक एक चीज कवर करवाई जाएगी, विद केसेस कवर करवाई जाएगी। पहले मैं आपको आज के सेशन में एक इंडेक्स बताऊंगा कि व्हाट और what all the topics we are going to cover, और उसके अंदर जो जो सब टॉपिक्स होंगे वो आपको सेशंस में साथ साथ पता लगते रहेंगे, राइट। जैसे कि अगर हम बात करें हिंदू जॉइंट फैमिली की या जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी के, तो उसके एसेंशियल्स कितने होते हैं वो आपको नीचे जब भी हम उस उस टॉपिक पे आएंगे वो एक एक चीज आपको मिलेगी with sections, with concepts, with cases, right. तो आप लोगों को अब सेशन में बने रहना है रेगुलर, इसका आप लोगों ने देखता रहना सेशन। और अगर इन केस एनी डाउट, कोई भी डाउट अराइज हुआ, आप लोग टेलीग्राम ग्रुप में हो, नहीं हो तो टेलीग्राम ग्रुप में चले जाना, नहीं तो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी कनेक्ट कर सकते हो and you can ask me any doubt at any point of time. मैं हेजिटेट नहीं करूंगा, आप लोगों को हेजिटेट नहीं करना अगर कोई डाउट हो तो पूछने के लिए, ना ही मैं हेजिटेट करूंगा कि भी आपका अगर डाउट है तो मैं क्यों ना क्लियर करूं। At any point of time I will clear doubt, that this is my duty, this is my obligation, right. So right now in this present session I am going to start. I am Vasu Dev Monga and we are going to start with the Hindu Succession Act 1956, right? First of all, let's see कि हमें Hindu Succession Act में हमारे टॉपिक कौन-कौन से होंगे, which are the topics we are going to cover in the Hindu Succession Act, right? See, who is a Hindu? The first topic is a who is a Hindu. अब Hindu Succession Act, Succession का क्या मतलब होता है? सक्सेशन का मतलब होता है कि प्रॉपर्टी किस तरह से आपकी आगे सक्सेशन में जा रही है। आपके फादर का आगे सक्सेशन, सक्सेसर कौन है? आप हो। आपका सक्सेसर कौन होगा? आपके डॉटर्स एंड सन्स होंगे। ये होता है सक्सेशन। अब हम बात कर रहे हैं यहां पे Hindu Succession Act की। We are going to talk about only one religion, that is Hindu. कि जो हिंदूज में सक्सेशंस क्या-क्या होते हैं। हिंदू में अगर एक ग्रैंडफादर की प्रॉपर्टी है तो वो प्रॉपर्टी किस किस को आगे डिवॉल्व की जाएगी। तो to know that whole concept, हमें पहला कंसेप्ट क्या समझना होगा कि भाई साहब हिंदू कौन है। As per the law, as per the law यहां पे हु इज अ हिंदू, पहले तो हमें ये कंसेप्ट समझना होगा। And also I should tell you here, see, चाहे आप बात कर लो हिंदू मैरिज एक्ट की, चाहे आप बात कर लो Hindu Succession Act की, और चाहे आप बात कर लो यहां पे Hindu minority and guardianship act की, और चाहे आप बात कर लो यहां पे Hindu adoption and maintenance act की, ये जो चार एक्ट हैं जो आपको मेनली सिलेबस में रहते हैं, सारे के सारे, कोई भी आप पेपर उठा लो जुडिशरी का, जितने भी मेंस एग्जाम है आपको सब में ये सिलेबस मिलेगा। हिंदू में यही चार मेन सिलेबस होते हैं। और सिंपल सी बात जो भी मैं आपको बता रहा हूं, the definition of Hindu is common in all this.
सो ये जो टॉपिक होगा आपका who is a Hindu, ये टॉपिक आपका सारे के सारे सब्जेक्ट्स में ही कवर हो जाएगा, राइट। ये नहीं बोल रहा हूं कि जब ये करवाऊंगा तो उसमें कवर नहीं करूंगा, फिर से कवर कराऊंगा, because that is also my obligation. मैं एक एक चीज आपको यहाँ पे कवर करवाने आऊं। तो first topic will be the who is a Hindu, right. Another topic will be the Hindu joint family और द Hindu undivided family. <clears throat> पहली तो ये हो जाएगा that whether there is any distinction between Hindu joint family and Hindu undivided family, क्योंकि बहुत लोगों को लगता है कि Hindu joint family and Hindu undivided family ये सेम होता है, नहीं होता है सेम, साइनोनियम्स नहीं होते हैं ये, because in the income tax act यहां पे हमने हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का टर्म यूज की हुई है, but in the Hindu succession act Hindu laws में हमने यहाँ पे जब यहाँ पे सारे फैमिली लॉज की बात करते हैं तो वहां पे हमने हिंदू जॉइंट फैमिली का वर्ड यूज किया हुआ है। <clears throat> तो इन दोनों में डिस्टिंक्शन क्या है, and then this concept Hindu joint family, कि जॉइंट फैमिली में कितने मेंबर्स आएंगे, आपका सन होगा, आपकी डॉटर होगी, क्या डॉटर का हस्बैंड हिंदू जॉइंट फैमिली में आएगा, क्या सन की जो वाइफ होगी वो हिंदू जॉइंट फैमिली में आएगी, राइट। एवरीथिंग, और कितनी जनरेशंस तक ये Hindu joint family will cover होगा, we will cover everything in this. और उसके एसेंशियल्स क्या होते हैं। अगर मैं चाहूं कि मुझे किसी की हिंदू जॉइंट फैमिली में पार्ट बनना है तो क्या आप बन सकते हो? क्या ये दो बंदों की पार्टनरशिप है क्या हिंदू हिंदू जॉइंट फैमिली? आप बोल रहे हो, आपने एक फैमिली को देखा कि यार इनकी फैमिली बहुत अच्छी है, राइट, और आपने उनके घर पे जाके बोला, जो भी उनका सीनियर मोस्ट मेंबर था, कि अंकल जी मुझे भी आपकी फैमिली में इन्वॉल्व कर लीजिए, मैं भी आपकी हिंदू जॉइंट फैमिली में पार्ट बनना चाहता हूं। क्या ये कोई पार्टनरशिप है? <clears throat> नहीं है ना। Hindu joint family is an existence by law and not by the act of the parties. यहां पे ये लॉ की क्रिएशन है, ना कि यहां पे एक्ट ऑफ द पार्टीज है, राइट। और सेकेंडली, क्या कि इन एनी केस कोई भी इंसान जो फैमिली का नहीं है वो यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट बन सकता है? देर आर टू एक्सेप्शंस, दो एक्सेप्शंस हैं इस केस में। वो क्या होंगी? एक तो अडॉप्शन, आपने किसी की फैमिली में से किसी का बच्चा अडॉप्ट कर लिया, the moment you have adopted that child in your family, that child will be the part of the Hindu joint family. And the another exception is the marriage. आपके बेटे ने जब शादी की तो जो उसकी वाइफ होगी, that is your daughter in law, तो क्या वो हिंदू जॉइंट फैमिली की पार्टी पार्ट नहीं होगी? She will be the part of your Hindu joint family. But वहीं पे हम जब बात करते हैं कोपार्सनर्स की, तो कोपार्सनर्स और हिंदू जॉइंट फैमिली के मेंबर्स में क्या डिफरेंस होगा? We have to cover all that also, because Hindu joint family क्या होती है? अप टिल एनी जनरेशन। अभी मैं समझा नहीं रहा हूं, अभी तो हम टॉपिक की बात कर रहे हैं, बिकॉज मैं आपको क्या बोल रहा हूं, इंडेक्स साथ साथ तो अपने लिखना ही है, बट अलग एक पेन उठा लेना जिसमें जो भी मैं बोल रहा हूं वो साथ साथ लिखते रहना है।
बिकॉज जब बाद में रजिस्टर उठाओगे ना, मैं दावा कर रहा हूं सब कुछ आता होगा ऑलरेडी। पेपर में इतने कॉन्फिडेंट जाओगे कि भाई साहब मोंगा सर ने करवाया था, हमें तो आता है, right. Another thing is the coparcenary. Coparcenary क्या होता है? अब कोपार्सनर्स फैमिली में कौन होते हैं? एक तो है हिंदू ज्वाइंट फैमिली। अब सारे के सारे कोपार्सनर होते हैं, नहीं होते? नहीं होते। Only up till the fourth generation, चार जनरेशन के लोग यहाँ पे कोपार्सनर्स माने जाते हैं। वो चार जनरेशन कौन कौन सी होंगी वो हमें देखना पड़ेगा। और यहीं पे कोपार्सनर्स के साथ हमें एक, एक और कंसेप्ट पढ़ना पड़ेगा कि कोपार्सनरी प्रॉपर्टी भी होती है। ये कोपार्सनर्स को अलग क्यों रखा गया? बिकॉज हिंदू ज्वाइंट फैमिली की जो ज्वाइंट प्रॉपर्टी होती है, that is joint family property of the Hindu family, उनकी जो प्रॉपर्टी होती है उनको यहां पे कोपार्सनर्स में इक्वली डिवाइड किया जाता है। और वो डिवाइड भी कैसे किया जाता है? The moment you have taken the birth in the family and if you are a coparcener you have right in that property, ये हो जाएगा, राइट। तो अब हमें देखना पड़ेगा ना कि जैसे ही पैदा हुआ तो उसका प्रॉपर्टी में राइट आ गया, तो कौन पैदा हुआ? कोपार्सनर। तो वो कोपार्सनर कौन होगा? We have to see that. वो सारा का सारा हमें डायग्राम्स बना बना के समझना पड़ेगा, right. Another concept we are going to see, undivided coparcenary interest, that is same only the coparcenary property जो यहाँ पे अनडिवाइडेड होता है, क्योंकि आपने जैसे ही पैदा हुए, इफ यू आर, मान लीजिए मेरी फैमिली की एक एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी चल रही है, वो प्रॉपर्टी मेरे दादाजी की है और वो यहाँ पे एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है। जब, जब मेरे फादर पैदा हुए तो उनकी भी उस, उस प्रॉपर्टी में राइट आ गया by birth, and the moment I have taken birth I also have right in that property. कब तक होगा? Till the fourth generation, and I am the third generation in this case. Dadaji, father and then me, I am the third generation. The moment I have taken birth, उसी दिन पे यहां पे मैं कोपार्सनर बन जाऊंगा। बट क्या मैंने अपना वो इंटरेस्ट को अभी कभी ले लिया? पैदा ही हुआ हूं भाई, अभी तो लॉ भी नहीं करी, अभी कुछ भी नहीं किया, ये सब कुछ तो दिमाग ही नहीं चला, तो क्या मैंने वो अपना इंटरेस्ट निकाल लिया? नहीं ना। तो उसको हम क्या बोलते हैं? जो भी कोपार्सनरी इंटरेस्ट हो तो उसको हम क्या बोलते हैं? Undivided coparcenary interest. अनडिवाइडेड क्योंकि अभी तक डिवाइड ही नहीं किया गया, एंड दैट इज वाई, क्योंकि ये अभी तक शेयर को डिवाइड नहीं किया गया, ये शेयर्स आपके जो राइट्स होंगे ये फ्लक्चुएट भी करते रहते हैं। आज मेरा जितना इंटरेस्ट है इस प्रॉपर्टी में, कल को मेरा एक छोटा भाई आ गया, the moment he have taken birth उसका भी राइट आ गया प्रॉपर्टी में, तो प्रॉपर्टी में उसका और मेरा राइट भी तो बराबर हो जाएगा ना। Because it was an undivided interest, तो ये राइट्स भी फ्लक्चुएट हो रहे हैं। अगर पहले मुझे मान लीजिए one half of the property मिल रहा था, मेरे फादर थे और मैं था, वन हाफ ऑफ द प्रॉपर्टी मिल रहा था, now there is another son, the moment he have taken birth he is also the part of the coparcenary, तो उसका भी वन बाय थर्ड इंटरेस्ट हो गया, one by third his, one by third mine and one by third of the my father.
तो वो क्या हो गया, अनडिवाइडेड इंटरेस्ट था, इसीलिए वो इंटरेस्ट यहां पे फ्लक्चुएट हो रहा है। समझ आइए बात यहां तक? ऑलराइट। सी यहां पे another topic we are going to cover is section 6 and its amendments. Now section 6 एक ऐसा सेक्शन है Hindu Succession Act का which is the most important section of the entire syllabus, most important section. और अगर मैं आपको बोलूं ना, एचएसए छोड़ दो, कोई भी सब्जेक्ट उठा लो, CPC, CrPC, Hindu marriage act, जितने भी यहाँ पे आईपीसी, जो भी एविडेंस एक्ट, अगर मैं टॉपिक की बात करूं, किसी पर्टिकुलर टॉपिक की बात करूं, the most important topic in the entire syllabus of the judiciary, section 6 of the Hindu Succession Act. कोई भी पेपर उठा लीजिए, किसी भी स्टेट का पेपर उठा लीजिए, आपको इसमें से इसमें से एक क्वेश्चन मिल ही जाएगा। अब सीआरपीसी इतना बड़ा है, बहुत सारे टॉपिक उसमें से इंपॉर्टेंट हैं, बट क्या हमेशा उन टॉपिक्स में से क्वेश्चन आ जाएगा? नहीं, बट सेक्शन 6 में से आपको हमेशा क्वेश्चन मिलेगा ही मिलेगा। एप्लीकेशन बेस्ड भी मिल सकता है, यहाँ पे थ्योरेटिकल बेस्ड क्वेश्चन भी मिल सकता है। But right now right now जितने भी अभी एग्जाम्स आने वाले आने वाले हैं, the probabilities of the application based question. Why? Because there is a landmark judgment last year, Vinita Sharma versus Rakesh Sharma. Vinita Sharma versus Rakesh Sharma 2021 Supreme Court judgment. और इस जजमेंट ने पूरा का पूरा लॉ जो पहले था ना सबको हिला दिया, जितना भी कुछ था सबको हिला दिया। एंड सी, डॉटर्स को पहले भी कोपार्सनर्स माना जाता था, बट डॉटर्स को कोपार्सनर्स फ्रॉम which date माना जाता था वो इस वो इस केस में बताया गया हुआ है। और क्या फादर का अलाइव होना जरूरी है या नहीं है, वो इस केस में बताया गया हुआ है। Rakesh Sharma versus Vinita Sharma 2021 Supreme Court judgment, section 6 and its amendments. So we will do all this because यहाँ पे 1956 में भी यहाँ पे एक अमेंडमेंट है, and then we have an amendment in 2006 as well. Because there only यहाँ पे हम क्या कुछ पढ़ लेंगे, यहाँ पे हम सर्वाइवरशिप का भी पूरा का पूरा लॉ समझ लेंगे, सक्सेशन का भी पूरा पूरा लॉ समझ लेंगे, और वो भी देख लेंगे कि यहाँ पे अब सर्वाइवरशिप अभी भी चल रही है या नहीं चल रही, right. Then we have the another topic that is separate property and the joint family property. अब जो जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी थी वो तो आपने पहले पढ़ ही लिया होगा। कब पढ़ लिया होगा? क्योंकि जब हमने कोपार्सनरी इंटरेस्ट पढ़ लिया, जब हमने कोपार्सनरी प्रॉपर्टी का पूरा कंसेप्ट पढ़ लिया, तभी आपने वो पढ़ लिया होगा। अब हम उसको डिस्टिंग्विश करेंगे यहीं पे सेपरेट प्रॉपर्टी के साथ। क्या इनके यहां पे क्या क्या डिस्टिंग्विशन होगा? एक तो आपकी जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी, जिस प्रॉपर्टी में the moment you have taken birth you are the coparcener in that property, which means you have an equal right as per the other coparceners in that property. But क्या सेपरेट प्रॉपर्टी, अगर आपके फादर की एक सेपरेट प्रॉपर्टी है, अगर आपके एक फादर की एक सेपरेट प्रॉपर्टी है, तो क्या उस सेपरेट प्रॉपर्टी में आपका यहां पे बाय बर्थ राइट होगा या नहीं होगा? नहीं होगा।
बिल्कुल भी नहीं होगा। बट क्या आपका उस प्रॉपर्टी में कभी हक बन सकता है, राइट बन सकता है? कब बनेगा? क्योंकि वो सेपरेट प्रॉपर्टी है फादर की, तो फादर जब चाहे उस प्रॉपर्टी को जब मर्जी किसी को भी डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं। वो चाहे वो सारी की सारी प्रॉपर्टी चैरिटी में दे सकते हैं, वो चाहे तो सारी की सारी प्रॉपर्टी आपकी वाइफ को दे सकते हैं, बट आपके नाम पे कुछ ना करे, because it is a separate property. उनकी वो सेपरेट प्रॉपर्टी तो उसका कुछ भी करें, वो अपनी विल भी बना सकते हैं, विल के साथ किसी मर्जी को प्रॉपर्टी डिवॉल्व कर सकते हैं। बट आपके पास वो प्रॉपर्टी कब आएगी? एक तो वो आपको विल में प्रॉपर्टी दे जाए, और दूसरा अगर आप उन्होंने विल नहीं बनाई एंड ही डाइस, जब वो मर जाएंगे, जब उनकी डेथ हो जाएगी, तो प्रॉपर्टी का कोई ना कोई तो ऑनर होगा। ये ऑनर क्यों होना चाहिए प्रॉपर्टी का? बिकॉज कमर्शियल डीलिंग, कभी भी किसी प्रॉपर्टी को आइडल नहीं छोड़ना चाहिए as per the transfer of property act. एक प्रॉपर्टी को कभी भी ऑनरलेस नहीं छोड़ना चाहिए। But now the moment a person dies and his property will devolve on what? His successors. वहां पे रूल्स ऑफ सक्सेशन लग जाएगा, और जैसे ही रूल ऑफ सक्सेशन लग जाएगा, उनके बच्चों को और उनकी वाइफ को पहले प्रॉपर्टी मिल जाएगी। और जो सक्सेशन में क्या सिर्फ बच्चों को प्रॉपर्टी मिलेगी या फिर आगे ग्रैंडसन्स को भी मिलेगी? तो we have to see all that concept as well, right? Joint family property and separate property. Another thing इसमें यह भी होगी कि अगर आपको प्रॉपर्टी किसी ने गिफ्ट की है तो वो प्रॉपर्टी आपकी यहां पे जॉइंट फैमिली मानी जाएगी या फिर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी मानी जाएगी। Next topic is the role of the karta. Who is the karta? First of all तो हमें यह देखना पड़ेगा कि कर्ता कौन है। Karta is the top most and the head of the family. जो भी आपकी फैमिली का हेड ऑफ द हेड मेंबर होता है ना, उसको हम यहाँ पे बोलते हैं कर्ता। और उसका रोल क्या होगा? प्रॉपर्टी को मैनेज करना, सबको मेंटेनेंस प्रोवाइड करना, सबको यहाँ पे रेजिडेंस का राइट देना, एंड ऑल्सो कि जितनी भी प्रॉपर्टी है उसको यूजफुली, उसको आगे बेनिफिट के लिए प्रॉपर्टी में और यहाँ पे मुनाफा लाना। This is all the role of the karta. क्या वो प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं? क्या वो एक एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी जिसमें बर्थ होते ही सबका राइट आ जाता है, क्या उसको कभी डिस्पोज ऑफ कर सकते हैं? कर सकते हैं। कर्ता का जो पावर्स हैं वो यहां पे ज्यादा होती हैं। Even though you are the member of that ancestral property, you are the coparcener, but यहां पे कर्ता उस प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ कर पाएगा। क्यों? अभी तक तो वो अनडिवाइडेड है, समझ चुके थे ना कि अनडिवाइडेड होता है यहाँ पे कोपार्सनर इंटरेस्ट, बट वो यहाँ पे प्रॉपर्टी को अभी भी डिस्पोज ऑफ कर पाएंगे, बट कौन कौन सी कंडीशन पे? आर्बिट्रेरी तो नहीं कर पाएंगे ना। अब जब भी पार्लियामेंट ने लॉ बनाया उन्होंने भी तो देखा था कर्ता को पावर्स दे रहे हैं तो कर्ता के ऊपर कुछ ना कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज भी होनी चाहिए।
और अगर वो पावर्स हैं तो कौन कौन सी पावर, कब कौन कौन सी एक्सेप्शंस होंगी जब वो इस प्रॉपर्टी को आगे डिस्पोज ऑफ कर पाए। We have to read all that also, right. And then we have to see notional partition. Partition तो सबने सुना होगा भाई साहब, दो भाइयों में पार्टीशन हो गया, पिताजी और बच्चे में पार्टीशन हो गया, प्रॉपर्टी यहाँ पे उन्होंने अलग अलग कर ली, अलग रहने लग गए, सोसाइटी में सब दुखी हैं, हाय राम। अच्छा बच्चा बच्चा था, दो चार साल बाहर पढ़ने गया, पता नहीं किसने दिमाग हिला दिया, यहाँ पार्टीशन मांग रहे। ये पार्टीशन तो सबने सुना, बट नोशनल पार्टीशन क्या होता है? What is the meaning of the notional partition? Notional partition क्या होता है? सी, एक तो है कि अब जब किसी की डेथ होगी तो सक्सेशन का रूल लग जाएगा और प्रॉपर्टी नीचे सबके पास चली जाएगी, जिन जो भी उनके सक्सेसर्स होंगे, राइट। अब यहां पे क्या कि अगर उनकी डेथ नहीं होगी, अगर उनकी डेथ नहीं हुई, मतलब डेथ होने से एक दिन पहले की बात कर लो, जब उनकी डेथ नहीं हुई उस टाइम पे अगर पार्टीशन होता तो वो क्या कर रहे हैं, हम एक लीगल फिक्शन क्रिएट कर रहे हैं कि अगर वो डेथ नहीं होती एक दिन पहले जब उनकी प्रॉपर्टी थी और उस टाइम पे यहाँ पे पार्टीशन होता तो किस किस इंसान को पार्टीशन में कितना कितना शेयर मिलेगा। That is the concept of the notional partition. और ये कंसेप्ट आपका मेनली मैं यहाँ पे सेक्शन सिक्स के साथ ही कवर कर दूंगा। सिक्स के साथ कवर क्यों करना पड़ेगा? Because जो यहाँ पे हमारा लेटेस्ट केस की बात कर रहा हूं ना मैं, विनीता शर्मा वर्सेस राकेश शर्मा, उसमें यहाँ पे नोशनल पार्टीशन का भी लॉ चेंज हो चुका है, राइट। तो we will talk about that also. And then we have to see the male succession and the female succession. Male succession यानी कि जब यहां पे एक मेल मेंबर की डेथ हो गई, किसी एक मेल मेंबर की डेथ हो गई तो वो प्रॉपर्टी सक्सेशन में किस किस के पास जाएगी, राइट। तो it will यहां पे आपके लगेंगे सेक्शन एट से लेके eleven. And then we have to see the female succession that in case यहां पे किसी फीमेल की डेथ हो गई तो उसकी जो प्रॉपर्टी, उस लेडी की जो प्रॉपर्टी थी वो किस किस को डिवॉल्व होगी, उसके हस्बैंड को होगी या फिर उसके आगे पेरेंट्स को होगी या उसके बच्चों को होगी। तो that we have to see as per section 14, 15 and 16 of the Hindu Succession Act, right. These two concepts are also very important, but basically this concept female succession very very important concept, और इसमें से आपको यहाँ पे एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन मिलना लाजमी है, मिल ही जाएगा। अगर मैं भी आज एग्जामिनर हूं और मैंने सक्सेशन एक्ट में से दो क्वेश्चन बनाने तो मैं यही बनाऊंगा, एक तो सक्सेशन एक्ट फीमेल सक्सेशन में से बना लूंगा और दूसरा सेक्शन सिक्स के कंसेप्ट्स में बना लूंगा, राइट। तो ये क्वेश्चन आपके बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन रहने वाले हैं और दोनों के दोनों क्वेश्चन आप एक्सपेक्ट करके चलो कि आपको पेपर में 20-20 नंबर में मिल जाएंगे, right. Then another topic will be our disqualifications, कि मान लीजिए अगर किसी की डेथ हुई और नीचे प्रॉपर्टी डिवॉल्व होनी है चार पांच बच्चों को, क्या उनमें से कोई भी कभी डिस्क्वालीफाई हो सकता है?
क्या कभी भी कोई डिस्क्वालीफाई हो सकता है प्रॉपर्टी डिवॉल्व करने के लिए? अगर एक बच्चा अपने फादर को यहां पे उनका मर्डर कर दे, मर्डर इसलिए कर दे क्योंकि प्रॉपर्टी वो चाहता है कि मेरे पास जल्दी से जल्दी आ जाए, तो क्या उसको हम डिस्क्वालीफाई नहीं करेंगे? करेंगे। तो ये सब हमें पढ़ना पड़ेगा सेक्शन 25, 26, 27 of the Hindu Succession Act में कि कौन कौन सी पार्टी कब कब कौन सी सिचुएशंस में यहाँ पे डिस्क्वालिफिकेशन हो जाएंगे। Then we have to see the rule of the presumptions as well, rule of presumptions, rule of preemption and the testamentary disposition. अब टेस्टामेंट्री डिस्पोजिशन क्या होती है? Will. टेस्टामेंट्री होती है आपकी will. Will के साथ आप कौन सी प्रॉपर्टी को डिस्पोजिशन करोगे? विल के साथ आज मैंने एक विल लिखनी है कि मेरी प्रॉपर्टी मेरे जाने के बाद मेरे म... पहली बात तो विल ऑपरेट कब होगी? Will operate तभी होती है जब इंसान मर जाता है। मैं चाहे आज एक विल लिख दूं कि मेरे जाने के बाद ये प्रॉपर्टी आपको मिलेगी, जो भी लेक्चर सुन रहा है आपको मिलेगी, बट अभी तक मैं मरा तो नहीं हूं, तो क्या ये विल अभी तक ऑपरेट हो जाएगी? नहीं होगी। But the moment I died, जिस दिन मैं मर गया ये विल ऑपरेट हो जाएगी। तो टेस्टामेंट्री डिस्पोजिशन बोलते हैं विल के साथ अगर किसी को हम प्रॉपर्टी आगे डिस्पोज ऑफ कर रहे हैं तो, राइट। तो we have to see this also as per section 30 of the Hindu Succession Act. So these are all the topics we are going to cover in detail, prelim prelims के पर्पस से भी और मेंस के पर्पस पे भी। My main focus will be here on the mains because see 30 sections है सिर्फ के सिर्फ। अगर आप एक सिंपल bare act रीडिंग भी कर लो ना, तो आप यहाँ पे 70% ऑफ the अपना यहाँ पे bare act समझ जाओगे। और मेरा जो मेन मकसद है ना यहाँ पे आके कि मैंने आपको मेंस के हिसाब से सब कुछ पढ़ा देना है, और मेंस अगर मैं यहाँ पर आपको 95% भी कवर करवा रहा हूँ एज पर मेंस, अगर मैं आपका पूरा पूरा सिलेबस यहाँ पे 95% भी कवर करवा रहा हूँ, तो यहाँ पे प्रीलिम्स आपका 100% कवर हो गया। और जो वो 5% बच जाता है ना, वो मैं ये नहीं बोल रहा हूँ कि मैं 5% आपको कवर नहीं करवा रहा हूँ, that is because of some new additions. कुछ नया एडिशन आता रहता है जो हमें नहीं पता लगता। जब जब आप आज का जो लेक्चर मैं रिकॉर्ड कर रहा हूँ इस सीरीज में आपको ना मिले, but my obligation again is what कि अगर कोई नया कंसेप्ट आया भी तो मैं इस सीरीज में ऐड करता रहूंगा, या फिर यूट्यूब पे आपको उसके रिगार्डिंग नया नया आपको लॉ मिलता रहेगा। आप लोगों को बस मेरे साथ कनेक्ट रहना है, right. Now we have to see the importance of the Hindu Succession Act. क्या इंपॉर्टेंस है इसकी Hindu Succession Act की? See in every subject, every every paper of the judiciary, Hindu Succession Act में आपको मान के चलो 40 मार्क्स का पेपर मिल ही जाता है, 40 मार्क्स का पेपर मिल जाता है। टोटल हम अगर हिंदू की बात करें, टोटल फैमिली लॉ की बात करें, तो यहाँ पे आपको 80 टू 90 मार्क्स का पेपर आपको मिल जाता है। If we talk about Haryana, if we talk about Punjab, if we talk about DJS, तो हरियाणा पंजाब में तो आप मान के चलो 90 टू 100 मार्क्स का पेपर आपका सिर्फ हिंदू में से आ जाता है। That important subject, इतना इंपॉर्टेंट सब्जेक्ट है, 100 मार्क्स आ सकता है पेपर। और डीजेएस की अगर बात करें तो यहाँ पे भी आपको ये 40 मार्क्स का पेपर इसमें से इजीली मिल जाता है। सिविल वन में आपका फैमिली फैमिली लॉ माना जाता है डीजेएस में, राइट। और भी जितने एग्जाम आपके, चाहे आप यूपी की बात कर लो, चाहे बिहार की बात कर लो, every syllabus cover this syllabus and it is a very important part, right. In the last lecture we have seen the topics to be covered in the Hindu Succession Act, जो हम यहाँ पे टॉपिक्स कवर करने वाले हैं। And today we are going to start with the first topic, that is who is a Hindu. जो आपका टॉपिक नंबर वन था कि भाई हिंदू कौन है, who is a Hindu, जिसके ऊपर ये एक्ट अप्लाई करेगा। क्या किसी और रिलीजन के इंसान के ऊपर यहाँ पे ये लग सकता है Hindu Succession Act? नहीं लगेगा। किसके ऊपर लगेगा? उनको ओनली एंड ओनली हिंदू के ऊपर लगेगा। तो भाई साहब ये हिंदू होगा कौन? So we have to see that first. यहाँ पे section two of the Hindu Succession Act talks about the who is a Hindu. और मैंने आपको लास्ट लेक्चर में ये बताया था कि भाई साहब Hindu Succession Act हो, हिंदू मैरिज एक्ट हो, Hindu adoption and maintenance act हो, या फिर आपका Hindu adoption and maintenance act हो, या फिर आपका Hindu maintenance and guardianship act हो, and also Hindu Succession Act, Hindu marriage act, जो भी ये आपके एक्ट्स हैं सब में और सब में यहां पे जो हिंदू की डेफिनेशन है वो सेम है। Who is a Hindu, it is same. तो जब भी मैं आपको पढ़ाने वाला हूं इसको आपको सबके साथ ही कंसिडर कर लेना है, but I will teach you again जब भी मैं ये सारे के सारे आपको लॉस दोबारा करवाऊंगा, क्योंकि वो आपका यहाँ पे पूरा का पूरा कंसेप्ट आपके दिमाग में छप जाएगा, right. Now let's see section two of the Hindu Succession Act. See applicability of the act, कि ये एक्ट किसके ऊपर अप्लाई कर रहा है। एक एक वर्ड को अच्छे से देखना है यहाँ पे, bare act को भी और जो उसके बाद मैं आपको कंटेंट दूंगा मेंस का उसको भी, right. Application of the act, this act applies to any person who is a Hindu, any person who is a Hindu by religion in any of its forms or developments, including a Virashaiva, Lingayat or a follower of the Brahmo, uh, Arya Samaj or the Prarthana Samaj. See, यहाँ पे हिंदू कौन है? Hindu is a any person who is a Hindu in a religion, but उसकी यहाँ पे कुछ सब डेवलपमेंट्स भी दी गई हुई है, right. A person who is a Hindu by religion in any of its forms or developments, including a Virashaiva, Lingayat or a follower of the Brahmo Prarthana or the Arya Samaj. This is important for the part of the prelims, right? Then we have to see, एक तो हमारे पास यहाँ पे क्या आ गया, see, who is a Hindu, section 2 of the HSA और HMA, जो भी आप बोलो, Hindu 2 of section 2, right? अब हम इसको तीन चीजों में यहाँ पे कन्वर्ट करेंगे। फर्स्टली क्या है, Hindu by religion. Who is a Hindu? Hindu by religion, Hindu by religion, और उसकी वो कोई भी चाहे फॉर्म हो, वो चाहे उसकी कोई भी यहां पे सब डेवलपमेंट हो, कौन कौन सी वो हो सकती है यहाँ पे सब development? See including a Veerashaiva, Lingayat और a follower of the Brahmo Arya Samaj और the Prarthana Samaj, right. First of all this, and then secondly जो यहाँ पे सब डेवलपमेंट्स आ गई वो भी आपको यहाँ पे अपने लेक्चर का नोटबुक में लिख लेनी है, राइट। इन यहाँ पे जो टू वन बी की बात करेंगे अब, section two one B, section two clause one clause A, ये अपने चार्ट अपने नोटबुक में बना लेना है, राइट। सेक्शन टू वन बी क्या बोलता है? That Hindu to any person who is Buddhist, Jainism और सिख बाय रिलीजन। यहां पे क्या बोला गया कि भाई साहब अगर कोई इंसान जैन धर्म का है, अगर उसका रिलीजन यहाँ पे जैनिज्म है, या फिर वो एक सिख धर्म का इंसान है, या फिर वो एक बुद्धिस्ट धर्म का इंसान है, तो ये जो तीन धर्म है ना, इन तीनों को भी यहाँ पे हिंदू में ही माना गया। कौन कौन से? Sikhism, Jainism and the Buddhism, they are all the part of the Hinduism. ये नहीं बोल रहे हैं कि Hinduism is a wider concept और इसके अंदर इंक्लूडेड है, no, it, it is just saying कि हिंदू को अगर कोई बुद्धिज्म है उसको भी हम हिंदू ही मानेंगे। हम ये नहीं बोल रहे हैं कि Hindu is a wider concept and Buddhism, Jainism और सिखिज्म is a narrower concept, ऐसा नहीं है, ऐसा नहीं है। It only says that this act applies on the Hindus and in the Hindus we also include Buddhism, Jainism and the Sikhism. Buddhisms, Jainisms, Buddhists, Jainis and Sikh people and Sikhism के जो भी लोग होंगे, we will include all those people in the definition of the word Hindus, right? And then you have to see section 2 1 clause 1 C, that is C. ये क्या बोलता है यहाँ पे आपको? To any person who is not a Muslim, Christian, Parsi or Jew by religion. बस अभी तक आपको इतना ही पढ़ना है, इसके आगे नहीं पढ़ना। क्या बोल रहे हैं? Applicability of this act, this act applies. ये एक्ट किसके ऊपर अप्लाई करता है? हमें पता है कि सिर्फ हिंदू के अप्लाई, हिंदू के ऊपर अप्लाई करता है। अब ये क्या बोल रहे हैं? To any other person, any other person, other person का क्या मतलब हुआ? ऊपर किस किस की बात कर रहे हैं हम? हिंदूज की बात कर रहे हैं। जो यहाँ पे टू वन ए में दिया गया हुआ है वो क्या है? हिंदूज। टू वन बी में क्या दिया गया हुआ है? हिंदूज में हम इंक्लूड कर रहे हैं बुद्धिज्म्स को, जैनिज्म्स को और सिखिज्म्स के लोगों को। And then we are saying to any other person, to any other person से ही आपको ये चीज समझ आनी चाहिए कि that means वो जो इंसान है ना तो वो टू वन ए में फॉल कर रहा है और ना ही वो टू वन बी में फॉल कर रहा है।
If there is a person who is a person named A, एक पर्सन है ए नेम का, अब वो यहां पे टू वन ए में फॉल भी नहीं कर रहा, he is not a Hindu by religion in any of its forms, he is not a Buddhist, he is not a Jaini, he is not a Sikh. जब ये चारों में से कुछ नहीं है, टू एनी अदर पर्सन उसमें आ गए। अब क्या बोल रहे हैं, बट जो वो अदर पर्सन है वो यहां पे मुस्लिम नहीं है, क्रिश्चियन नहीं है, पारसी और जू भी नहीं है। ना तो वो इंसान यहां पे हिंदू है टू वन ए में, ना ही वो इंसान टू वन बी में बुद्धिस्ट, जैनी और सिख है। और अब क्या बोल रहे हैं, अगर ये सब कुछ नहीं भी है वो, बट अगर वो इंसान यहां पे मुस्लिम नहीं है, क्रिश्चियन नहीं है, पारसी नहीं है या फिर जू भी नहीं है, जूज में नहीं आ रहा वो, तो उसको भी हम यहां पे हिंदू मानेंगे। This act will apply on all those persons also. इस बात को समझो, एक्ट उस बंदों के ऊपर भी अप्लाई करेगा जो इंसान यहां पे टू वन ए में फॉल नहीं कर रहे, टू वन बी में फॉल नहीं कर रहे, but even though they are not Hindus as per two one A and two one two one B. इसको लिख लो साथ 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 साथ, राइट it down, dictation दे रहा हूं। अब ये होता है इसलिए बोल रहा हूं मैं आपको कि अलग अलग पेन से लिखो, अलग अलग पेन से लिखो, क्योंकि अभी मैं फ्लो में बोल रहा हूं ना, जो भी एक डिक्टेशन देने वाला हूं, इसको अलग पेन से लिखो। See, as per section two of the Hindu Succession Act, as per section 2 of the Hindu Succession Act, this act applies to, this act applies to any person, any person who is a Hindu, who is a Hindu by religion in any of its forms, who is a Hindu by religion in any of its forms, and this act also, and this act also applies to any person who is Buddhist by religion or Sikh by religion or Jainism by religion or Jainism by religion, full stop. Any other person, any other person which does not fall, who does not fall under section 21A or 21B of the Hindu Succession Act, any other person who does not fall under section 2 clause 1 clause A of the Hindu Succession Act or 2 clause clause 1 or B of the Hindu Succession Act will also be, full stop जो यहाँ पे लिखा उसको बाद लिखो आप यहाँ पे, this act applies on any other person, जो यहाँ पे एक wording थोड़ी सी change करो, this act applies on any other person which who does uh, who does not fall under section 2 clause 1 clause A or section 2 clause 1 clause B Even if, even if he is not a Muslim, Christian, Parsi or Jew by religion. He is Muslim, Parsi, Christian or Jew by religion. हम ये नहीं बोल रहे हैं कि वो इंसान हिंदू है, हम ये बोल रहे हैं कि Hindu Succession Act उन लोगों के ऊपर भी अप्लाई करेगा जो यहां पे टू वन ए में फॉल नहीं करता, टू वन बी में फॉल नहीं करता, बट उसके बाद भी he is not a Muslim, Christian, Parsi और ज्यू। समझ आ चुकी है बात? अभी तक हमने यहां तक पढ़ा है टू क्रिश्चियन और Parsi by Jew by religion. अब हमें इसको अभी पढ़ना है unless it is proved that any such person would not have been governed by the Hindu law or by any custom or usage as part of that law in respect of any of the matters dealt with herein, herein if this act has not been passed. इसकी अभी हम बात करेंगे कि ये क्या बोल रहे हैं यहाँ पे। यहाँ पे जो आपका टू वन सी में ना, मैं आपको यहाँ पे इंटरलिंकिंग करवाऊंगा इंडियन एविडेंस एक्ट के साथ भी, बर्डन ऑफ प्रूफ के साथ भी हम यहाँ पे इसको इंटरलिंक करेंगे, राइट। सी, ये हु इज अ हिंदू आपने देख लिया। Now see, this is section two clause one clause C which says what. यहां तक हमने समझ चुके हैं, to any other person who is not a Muslim, Christian, Parsi और ज्यू। और ये क्वेश्चन आपका प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन आपका प्री के लिए भी इंपॉर्टेंट है। आपको चार ऑप्शंस मिल जाएंगे that who all are parts of the Hindus, Buddhisms, Jainisms, का जो जैन, क्रिश्चियंस और यहाँ पे सिखिज्म्स। तो जो आपका वो एक्सेप्शन आ जाएगा वो क्या हो जाएगा यहाँ पे जैन, आ, अपना क्रिश्चियंस, राइट। तो उस तरह के क्वेश्चंस आपको यहाँ पे प्रीलिम्स में देखने को मिल सकते हैं। नाउ सी, यहाँ पे क्या लिखा है, अनलेस इट इज प्रूव्ड। जहां पे भी anywhere in any of the act, चाहे आप कोई भी एक्ट यहां पे पढ़ रहे हो, जैसे ही यहां पे आप वर्ड पढ़ोगे ना प्रूव, जहां पे भी कोई भी प्रोवाइजो में या कोई भी सेक्शन में अगर आपने ये वर्ड यूज कर लिया प्रूव, तो आप समझ जाओ कि आपने यहां पे पहले बर्डन ऑफ प्रूफ का कंसेप्ट समझना है। अनलेस इट इज प्रूव्ड, कौन भाई, कभी भी आपको सेक्शन में ये नहीं लिखा होगा कि प्रूव कौन करेगा, आपको देखना पड़ेगा कि ये प्रूफ का बर्डन किसके ऊपर है। इंडियन एविडेंस एक्ट में जब एक केस चल रहा है, जब एक केस चल रहा है ट्रायल में, अब किसी इंसान को ये प्रूफ करना है, अनलेस इट इज प्रूव्ड, कौन प्रूफ करेगा, ये बर्डन किसके ऊपर होगा, ट्रायल के ऊपर। अब हम बात करते हैं unless it is proved that any such person would not have been governed by Hindu law और by any custom और usage as part of that law in respect of the matters dealt with herein if this act has not been passed. ये क्या बोल रहे हैं, सी, इसको एक एग्जांपल के साथ समझते हैं। यहां पे सी, एक पर्सन है मिस्टर ए, There is a person named A. अब ए क्या बोल रहा है that see I am not a Hindu, मैं हिंदू नहीं हूं, मैं सेक्शन टू वन ए में नहीं हूं, मैं सेक्शन टू वन बी में जो कैटेगरीज दी गई हुई हैं उसमें भी फॉल नहीं करता हूं, बट Hindu Succession Act मेरे ऊपर अप्लाई करेगा। ये बोलता है, क्यों करेगा? ये बोलता है कि भाई मैं सेक्शन टू वन क्लॉज सी में आ जाऊंगा क्योंकि मैं मुस्लिम नहीं हूं, मैं क्रिश्चियन नहीं हूं, मैं पारसी नहीं हूं, मैं ज्यू हूं। ये उसने प्रूव कर दिया कि भाई इन चारों कैटेगरीज में नहीं आएगा, तो कोर्ट ने बोल दिया कि ठीक है भाई साहब, Hindu Succession Act आपके ऊपर अप्लाई करेगा। ये चीजें लिखते रहना साथ साथ जो मैं बोल रहा हूं अभी, ये लिखते रहना। Now what happens is, अब केस चल रहा था कोई, केस चल रहा था कोई Hindu Succession Act में कि भाई इसको ये प्रॉपर्टी मिलनी चाहिए या नहीं चाहिए एज पर द सक्सेशन, और उसमें ये प्रूव कर रहा है कि मुझे मिलनी चाहिए क्योंकि मैं हिंदू हूं, इसने प्रूव कर दिया। नाउ इसका केस चल रहा था मिस्टर बी के साथ। अब बी क्या बोलता है यहां पे, unless it is proved by whom, B, burden of proof किसके ऊपर आ जाएगा, बी के ऊपर, क्योंकि ए के ऊपर क्या बर्डन था, ए के ऊपर बर्डन था ये टू एनी अदर पर्सन, उसको ये प्रूव करना था कि भाई वो मुस्लिम नहीं है, वो क्रिश्चियन नहीं है, वो पारसी नहीं है, वो ज्यू नहीं है। The moment he proved this और this, the burden discharges and the burden of proof shifts to the another party. अब जो बर्डन था वो यहां पे बी के ऊपर आ चुका है। जब बी के ऊपर बर्डन गया तो यहां पे बी क्या प्रूव कर रहा है, बी बोल रहा है कि भाई साहब देखिए, जब 1956 में Hindu Succession Act आया था ना, अगर हम उसके पहले की बात करें, अगर 1956 एक्ट आने से पहले कोई भी जो लॉ था अगर वो हिंदू को गवर्न करता है, वो एक यहां पे कस्टम या कोई यहां पे आ, प्रार्थना वगैरह कुछ भी होके अगर किसी को हिंदू में कन्वर्ट कर रहे हैं, वो इसने यहां पे अपनाई नहीं थी। अगर ये कर लेता 1956 से पहले, फिर तो हम बोल देते कि भाई ये हिंदू है, बट इसने वो कस्टमरी राइट्स को पूरा नहीं किया था, इसलिए यहां पे ये हिंदू नहीं है। ये ये प्रूव कर रहे हैं, इसको मैं एग्जांपल दूंगा अभी आपको दोबारा। ये क्या प्रूव है, that any such person, such person कौन होगा इसमें, ए, जिसने प्रूव किया कि मैं भाई मुस्लिम, क्रिश्चियन, पारसी जो नहीं हूं, would not have been governed by the Hindu law, कि जो मिस्टर ए हैं वो हिंदू लॉ के साथ गवर्न कर ही नहीं सकते, और बाय एनी कस्टम और usage as part of that law in respect of the any matters dealt with herein if, if this act had not been passed. अगर ये एक्ट पास ना की जाती, अगर 1956 में Hindu Succession Act ना आता, तो ये पर्सन के ऊपर Hindu Succession Act अप्लाई नहीं कर सकता था, ये बोल रहे हैं। तो भाई कैसे नहीं कर सकता था, अब उसको हम समझेंगे। सी टू वन सी यहां पे क्या बोल रहा है, see that after proving that he is not Muslim, Christian, Parsi और Jew, the burden will discharge. किसकी बात कर रहे हैं हम, A versus B, A versus B.
ए ने प्रूव, ए यहां पे बोल रहा है कि मेरे ऊपर Hindu Succession Act लगेगा, राइट, Hindu Succession Act मेरे ऊपर लगेगा। फर्स्ट ऑफ ऑल वो क्या ट्राई करेगा? First of all he will try that I am a Hindu by section 2 clause 1 clause A, that I am Hindu, I am follower of all this, जो भी वहां पे दिए हुए हैं, आर्य, आर्य समाज, प्रार्थना समाज और जो भी है, that I am the follower of all this concept, तो टू वन ए के अकॉर्डिंगली मैं यहाँ पे हिंदू हूं। बट वो ये प्रूफ नहीं कर पाया, मान लिया जी। Now he went to section 2 clause 1 clause B, he saying that I am a Buddhist, इसलिए मैं हिंदू हूं, बट प्रूफ नहीं हुआ। He saying that I am Jainism, इसलिए मैं हिंदू हूं, प्रूफ नहीं हुआ। He saying that I am the part of the Sikhism religion, वो भी प्रूफ नहीं हुआ, तो टू वन बी भी प्रूफ नहीं हुआ। अब वो क्या करेगा? अब वो गया टू वन सी पे, सब कुछ है ना उसके पास, टू वन सी में गया। अब टू वन सी में उसको क्या प्रूफ करना है कि भाई मैं मुस्लिम नहीं हूं, मैं क्रिश्चियन नहीं हूं, मैं पारसी नहीं हूं, मैं जू नहीं हूं। सो आफ्टर प्रूविंग, कौन प्रूफ कर रहा है? मिस्टर ए कर रहा है। After proving that he is not Christian, Muslim, Parsi और जू, जो बर्डन था उसके ऊपर वो डिस्चार्ज हो गया। Now act will apply upon him. But यहां पे वो क्या बोल रहे हैं, एक्ट तो अप्लाई करेगा, बट यहां पे बी इस बर्डन को अभी भी रेब्यूट कर सकता है। जो आपने प्रूफ किया है कि भाई मैं यहां पे ये चारों में से नहीं हूं, वो रेब्यूट कर सकता है। कैसे? Other party can prove that there was a customary practice which is of the Hindu according to which he is not governed, so he is not a Hindu. किस तरह की ऐसी प्रैक्टिस होगी? वो क्या बोल रहे हैं कि see, other party can prove that there was a customary practice. एक ऐसी कस्टमरी प्रैक्टिस थी, अगर वो कस्टमरी प्रैक्टिस ये अडॉप्ट कर लेता तब तो वो हिंदू माना जाता, right, to which he is not governed, but वो उसके साथ गवर्न ही नहीं किया गया तो he is a not a Hindu. अगर ये बी ने प्रूव कर दिया तो means this act will not apply upon him. एक एग्जाम्पल लो यहां पे, सी यहां पे हम बात कर रहे हैं अडॉप्शन बिफोर 1956, because 1956 की बात कर रहे हैं ना हम यहाँ पे। 1956 एक्ट अगर ना आया होता तब, जो यहाँ पे टू वन सी के नीचे लिखा हुआ है, 1956 एक्ट ना आया होता तो इस बंदे के ऊपर Hindu Succession Act नहीं अप्लाई करता। तो 1956 एक्ट से पहले चले जाते हैं। मान लेते हैं यहां पे दो भाइयों में केस चल रहा है, एक प्रॉपर्टी है, एक प्रॉपर्टी है फादर की, फादर की डेथ हो चुकी है, दो यहां पे हैं एस एंड एस वन, दो बच्चे हैं उनके S and S one. Now see, इन दोनों का यहां पे ये एस बोल रहा है कि प्रॉपर्टी का पार्टीशन हो जाना चाहिए, one by two, one by two property दोनों के पास चली जाए। एस क्या बोल रहा है कि पार्टीशन कर लो फादर की प्रॉपर्टी का, फादर यहां पे अब नहीं रहे। ये जो मैंने लगाया है ना, ये This bracket it means कि उनकी यहाँ पे डेथ हो चुकी है। जितने भी डायग्राम आपको इस पूरी सीरीज में मिलेंगे, अगर मैंने ये लगा दिया इट मीन्स उनकी यहाँ पे डेथ हो चुकी है। The moment father died, right now this person wants कि भाई यहाँ पे पार्टीशन कर लो प्रॉपर्टी का हम दोनों भाइयों में, राइट। अब ये क्या बोल रहा है एस वन? एस वन बोल रहा है कि किस तरह से पार्टीशन कर लो, आप तो यहां पे हमारे भाई हो ही नहीं, you are not the son of my father, ये पूरी की प्रॉपर्टी, पूरी की पूरी प्रॉपर्टी मुझे मिलनी चाहिए। एस बोल रहे हैं कि भाई ये क्या बोल रहे हैं, मैं तेरा छोटा भाई हूं, सारी उम्र साथ में क्रिकेट खेली है, साथ में एक दूसरे के साथ पढ़े हैं, आगे बढ़े हैं, मैं तेरा भाई नहीं हूं। अभी तो बोल रहा है कि ये मेरे फादर नहीं थे। ये बोल रहा है कि ना भाई वो क्रिकेट खेलने तक की था, बट आज अगर प्रॉपर्टी में बंटवारा हो रहा है तो मैं ये बोल रहा हूं कि तू मेरा भाई कभी था ही नहीं और ना ही तू आ, फादर साहब का कभी बेटा था। कैसे? अब वो क्या प्रूफ कर रहा है, और ये यहां पे ये भी बोल रहा है कि तू भाई हिंदू ही नहीं है, कि तू हिंदू ही नहीं है, तेरे ऊपर Hindu Succession Act कैसे लग जाएगा? क्या बात हो गई। अब इसके ऊपर ये चला गया, केस चला गया। ये यहां पे पहले क्या प्रूफ करेगा कि भाई मैं इनका बेटा हूं, प्रूफ करेगा, और मैं हिंदू हूं, इसलिए मेरी ये प्रॉपर्टी मिलनी चाहिए। जैसे ही वो बोलेगा कि भाई प्रूफ करो, तो टू वन ए में चला गया, वो टू वन ए में चला गया, बट प्रूफ नहीं कर पाया कि मैं कैसे हिंदू हूं, ना ही वो टू वन बी में प्रूफ कर पाया, बट वो बोल रहा है कि ठीक है यार कोई बात नहीं। अब हम बात करते हैं टू वन सी की। He proved that he is not a Muslim, he is not a Christian, Parsi और जू। तो कोर्ट ने बोल दिया कि भाई साहब ठीक है, ये बंदा हिंदू तो है, प्रॉपर्टी इसको मिलनी चाहिए। और ये क्या बोल रहा है, ये जो सन था ना ये था अडॉप्टेड। दोबारा समझो इसको, जो एस था, he is an adopted son of F, adopted son. अब जब एस वन क्या बोल रहे हैं कि ये अडॉप्टेड नहीं हो पाया, ना ही ये हिंदू है, बट इसने प्रूफ कर दिया कि भाई मैं हिंदू हूं, क्योंकि यहाँ में टू वन सी में मैं मुस्लिम भी नहीं हूं, मैं क्रिश्चियन भी नहीं हूं, मैं पारसी भी नहीं हूं, जू भी नहीं हूं। अब ये क्या बोल रहा है एस वन? अब सुनो, 1956 एक्ट के पहले की बात। 1956 एक्ट के पहले की बात क्या थी? अडॉप्शन का जो लॉ था वो हमें देखना पड़ेगा कि यहां पे जब अडॉप्ट किया था बच्चे को, वो सही से किया भी था या नहीं किया था। 1956 एक्ट से पहले अडॉप्शन के लिए आपको दो एसेंशियल्स जरूरी होते थे। अब ये साथ साथ लिखते रहने हैं आपको। One is the ceremony of the Datta Haman, Datta Haman ceremony of the adoption, and second is the ceremony of the giving and taking, giving and taking of the child.
Datta Haman ceremony and giving and taking of the child, ये 1956 एक्ट के पहले की बात है। एट प्रेजेंट जो अडॉप्शन का लॉ है वो सिर्फ गिविंग एंड टेकिंग की बात करता है। The first condition of Datta Haman is repealed, वो अब जरूरी नहीं है किसी बच्चे को अडॉप्ट करने के लिए। एक कंसेप्ट ये भी समझ लो अभी यहाँ पे। बट क्या बोल रहा है कि 1956 से पहले तो ये जरूरी था ना। एस वन क्या बोल रहा है कि 1956 से पहले जब इसको अडॉप्ट किया था ना, ये जो सेरेमनी थी दत्ता हमन सेरेमनी, वो करी नहीं गई थी, वो यहां पे करी नहीं गई थी। Which means what, other party can prove that there was a customary practice. Customary एक प्रैक्टिस थी, कौन सी practice? Datta Haman, which is of Hindu according to which he is not governed. ये सेरेमनी क्योंकि करी नहीं गई थी इसके लिए, इस कारण इसके ऊपर नहीं, so he is not a Hindu. Now ये समझ आई अब आपको बात कि जो बर्डन कैसे डिस्चार्ज कर रहा है वो, कि 1956 से पहले अडॉप्शन यहां पे इस तरह से कंप्लीट होता था, तो बट अडॉप्शन इस तरह से अगर कंप्लीट ही नहीं किया गया तो एस वन ने भी अपना ये बर्डन को डिस्चार्ज कर दिया। सो इन दिस केस यहां पे first of all burden discharge by S as per section 103 of the Indian Evidence Act. लिख लीजिए इसको, section 103 of the Indian Evidence Act proving that he is not a Muslim, Christian, Jew और Parsi. And then this person S1 proved, S1 discharges a burden of proof under section 103 again by proving the fact that one of the essential conditions which, uh, which, which, which governs the Hindu law as per the customary rights before 1956 is not being governed on this person, इसलिए ये बंदा हिंदू है ही नहीं है, तो इसने बर्डन डिस्चार्ज कर दिया। Section 103 of the Indian Evidence Act of any particular fact, right? समझ आइए बात। Now let's listen, इस चीज को आप लिखो, यहां पे आपको डिक्टेशन दे रहा हूं। Section 21C, section 2 clause 1 clause C of the Hindu Succession Act, to apply, to apply the burden lies upon the party interested in proving. ये आपको लिखना भी है साथ साथ में, इसलिए एक डिक्टेशन दे रहा हूं। पीपीटी तो आपको मिल ही जानी है, बट अगर आप अपनी नोटबुक में नहीं लिखोगे ना साथ साथ तो कोई फायदा नहीं होगा उस पीपीटी का, पड़ी रहेंगी आपके वो कागज। जिन बच्चों का पेपर क्लियर नहीं होता ना उनका इसीलिए नहीं होता। खुद लिखो, लिखने की स्पीड भी बनती है। लिख के जब आप लिखते हो ना तो वो लिखते लिखते जब दिमाग में कंसेप्ट जाता है ना तभी समझ आता है कंसेप्ट। टीचर जितना मर्जी समझा ले, लिखो उस चीज को। Section 2 clause 1 clause C of the Hindu Succession Act to apply the burden lies upon the party interested in proving that the act apply upon him.
However, however, if he is not directly able to prove, if he is not directly able to prove section 2 clause 1 clause A or section 2 clause 1 clause B, that is, he is a Buddhist, Jainist or Sikh, Sikh or any of their denominations, or any of their denominations, then he has to prove, then he has to prove that he is not a Muslim, Christian, Jew or Parsi. That he is not a Muslim, Christian, Jew or Parsi. If he is able, if he is able to prove that, if he is able to prove that, then the act will apply upon him, then the act will apply upon him, and the burden of proof, the burden of proof will shift upon the opposite party, and the burden of proof will shift upon the opposite party. Right. Full stop. Come to the next paragraph. The opposite party, the opposite party in the later part of section 2 clause 1 clause C, the opposite party in the later part of section 2 clause 1 clause C has to prove that, has to prove that, that if the act, if the act have not come into force, if the act have not come into force, then the Hindu customary law, then the Hindu customary law prevailing before the act, then the Hindu customary law prevailing before the act, prevailing before the act would not have been applied upon him, would not have applied upon him. If that is proved, if that is proved, then this act will, then this act will not apply upon such a person. Then this act will not apply upon such a person. Concept clear हुआ आपका? सुनो एक बार फिर से, राइट। सी यहां पे एक बात करेंगे हम दोबारा से, सी यहां पे बात करते हैं। सी 1956 से पहले प्रॉपर्टी लॉस को, हिंदू की प्रॉपर्टीज लॉ को कौन गवर्न करता था? 1956 में तो Hindu Succession Act आ गया। जैसे ही Hindu Succession Act आया तो जितनी भी प्रॉपर्टीज थी एज पर एक्ट यहां पे उस प्रॉपर्टीज के ऊपर लॉ चलने लगा। पर 1956 से पहले क्या था?
Customary law था, फैमिली लॉ के ऊपर एक कस्टमरी लॉ था ना, विच प्रिवेल्स। कस्टमरी लॉ के अकॉर्डिंग प्रॉपर्टी डिवॉल्व होती थी, कस्टमरी लॉ के अकॉर्डिंग लोगों की शादियां होती थी, कस्टमरी लॉ के अकॉर्डिंग ही डाइवोर्स होता था। हिंदू मैरिज एक्ट भी आपका नाइनटीन फाइव, 1955 में आया, उससे पहले शादियां कैसे होती थी? लॉ तो था ही नहीं, कस्टमरी लॉ था। और section 4 of the Hindu Succession Act, Hindu, uh, Hindu Marriage Act also talks about the customary marriages. Customary जो भी प्रैक्टिसेस थी आपकी वो अभी भी यहाँ पे प्रिवेलेंट है या नहीं है, राइट। बट अब ये क्या बोल रहे हैं कि अगर ये कस्टमरी लॉ जो था, ये जो कस्टमरी लॉ था उसके अकॉर्डिंग अगर 1956 से पहले कस्टमरी लॉ के according this person is not adopted as per the law, Datta हमन की सेरेमनी को कंप्लीट नहीं किया गया, और जब इसको अडॉप्ट किया तो हमें नहीं पता था कि ये बच्चा कहां से आया है, ये बच्चा हिंदू है भी या नहीं है, ये बच्चा बुद्धिस्ट है, जैनिज्म से आया है, सिख्स है या क्या है, नहीं पता हमें। वो बच्चा क्या बोल रहा है कि मैं हिंदू हूं, उसने प्रूव कर दिया टू वन सी में कि मैं मुस्लिम नहीं हूं, मैं, आ, मुस्लिम नहीं हूं, पारसी नहीं हूं, जियो नहीं हूं और क्रिश्चियन नहीं हूं। कोर्ट ने मान लिया कि ठीक है, फिर आपके ऊपर ये एक्ट अप्लाई करेगा। एक्ट अप्लाई करेगा, ये नहीं बोल दिया कि आप हिंदू हो, बट एक्ट अप्लाई करेगा क्योंकि हमने क्या बोला है to any other person who is not a Muslim, Christian, Jew और पारसी, उसके ऊपर भी two one, section two one apply करेगा। अब क्या हुआ, वो बोला कि अगर ये एक्ट ना आता, उसका बड़ा भाई क्या बोला कि अगर ये एक्ट ना आता तो जो इसका अडॉप्शन था ना वो वैलिड ही नहीं है। जो उसका अडॉप्शन था वो वैलिड ही नहीं है। क्यों? क्योंकि जो असेंशियल सेरेमनी थी as per the customary law वो यहाँ पे फुलफिल नहीं की गई थी, और अगर फुलफिल नहीं की गई थी तो यहाँ पे ये मेरे फादर का बेटा बना ही नहीं। समझ आ गई ना बात? उसने इस तरह से अपना बर्डन को यहाँ पे डिस्चार्ज कर दिया, राइट। तो ये जो एग्जाम्पल ऑफ ब्रदर्स था जो मैंने आपको पहले ही करवा दिया वो समझ आ चुका कि दो भाई थे, एक था अडॉप्टेड, एक था अडॉप्टेड और एक था यहाँ पे नेचुरल सन। जब दोनों में पार्टीशन की बारी आई तो ये बोला कि सारी जिंदगी तू मेरा शायद छोटा भाई था तू, बट यहाँ पे मेरा एक्चुअली में भाई है ही नहीं। क्यों नहीं है? क्योंकि 1956 एक्ट से अगर पहले अगर एचएसए की बात करते तो तेरे ऊपर यहाँ पे hindu succession act अप्लाई कर ही नहीं सकती, इसलिए तुझे प्रॉपर्टी मिलेगी नहीं। तो I hope आपको ये पूरा का पूरा समझ आ गया होगा अभी तक। अब उसके ऊपर हम बात में चलते हैं। Now let us see the another example, example number 2 in this case. See now आप लोग मुझे यहां पे बताओगे कि यहां पे लॉ कौन सा अप्लाई करना चाहिए। Example of a husband and wife married in India and ex parte divorce taken in the UK. अब क्या हुआ, जैसे आप लोग आजकल देखते हो कि भाई साहब डाइवोर्स केसेस तो बहुत बढ़ रहे हैं। फैमिली लॉ में अगर चले जाओगे ना आप, फैमिली कोर्ट में जाकर देखो कभी, लाइन लगी हुई है भाई लोगों की डाइवोर्स में। I don't understand लोगों में पेशेंस क्यों नहीं है। If you are getting married to someone, if you are also my student, अगर कोई भी सुन रहा है, If you are getting married to someone then be patient. Relationship बनने में टाइम लगता है भाई, बी पेशेंट। फैमिली कोर्ट में जाओ, इतने डाइवोर्स के केसेस चल रहे हैं, क्यों चल रहे हैं? और एक एक दो सौ दो दो साल बाद। सोशल मीडिया की दुनिया से थोड़ा बाहर आके रियलिटी में आओ, पेशेंस के साथ जिंदगी को आगे बढ़ाओ और अपना रिलेशनशिप चलाओ। अब हम बात करते हैं इस केस की। क्या हुआ, एक कपल था, एक कपल था और ये भाई साहब आजकल की ट्रेंड की तरह इनकी यहाँ पे शादी हुई 2018 में। 2018 में इनकी शादी हुई, हनीमून पे निकल गए ये लोग। कहाँ पे? मालदीव्स। हनीमून पे निकल गए लोग मालदीव्स में। इतनी फोटोज खींची, इतनी फोटोज खींची, इंस्टाग्राम पे डाल दी, पूरी दुनिया को लग रहा है कि यार व्हाट अ कपल, इतना हैप्पी कपल, बहुत ही अच्छा कपल है। मालदीव्स में जाके इतनी सारी फोटोज फोटोज खींच के वापस इंडिया आ गए। इंडिया में आके अभी इनको छह महीने हुए रहते हुए, अभी इनको छह महीने ही हुए रहते हुए, और हस्बैंड की जॉब ट्रांसफर हो गई लंदन में। हस्बैंड की जो जॉब थी, और हस्बैंड बोल रहा है कि मेरा बचपन का सपना था कि कभी ना कभी तो आउट ऑफ इंडिया जाके काम करूंगा, कभी ना कभी तो आउट ऑफ इंडिया जाके काम करूंगा, बट ये सपना मेरी शादी के बाद पूरा हुआ। चलो जी, बट एनी हाउ अभी अपनी वाइफ को भी अपने साथ ले गए लंदन में। ठीक है जी, अब ये दोनों आ चुके हैं लंदन में। और अब हम बात कर रहे हैं मान लीजिए 2020 की। During this period, during this period क्या हुआ, इन दोनों में डिस्प्यूट आ चुका। जो ये मालदीव्स में फोटो खींची थी, जो वो सारा कुछ प्रिटेंड करने के लिए इंस्टाग्राम पे डाली थी, जिसका कोई मतलब नहीं था, क्या हुआ अब उसका कि ये लोग लंदन में जाके इनमें डिस्प्यूट चल पड़ा। हस्बैंड का किसी और के साथ चक्कर चल रहा है, वाइफ का किसी और के साथ चक्कर चल रहा है, दोनों को आपस में पता भी लग गया। बट क्या हुआ यहां पे, नाउ सी, वाइफ तो आ गई वापस इंडिया। अब हस्बैंड क्या बोल रहा है, हस्बैंड बोल रहा है कि भाई मेरी तो यहाँ पे जॉब लगी हुई है, मेरी न्यू गर्लफ्रेंड बन चुकी है, मैं तो यहीं रहूंगा, मुझे चाहिए डाइवोर्स, मैं इंडिया आऊंगा ही नहीं। अगर एक बार इंडिया आ गया, मुझे पता है मेरे पेरेंट्स ने मुझे रोक लेना है, मेरे इन लॉज ने मुझे रोक लेना, मैं इंडिया नहीं आऊंगा। उसने यहाँ पे केस फाइल कर दिया यूके के कोर्ट में, डाइवोर्स केस फाइल कर दिया यूके के कोर्ट में। और यहां पे वाइफ वहां पे नहीं थी, तो उसने एक्स पार्टे डिक्री ले ली। एक्स पार्टे मतलब सिंगल पार्टी जब यहां पे ट्रायल में होती है, एक्स पार्टे यहां पे डिसीजन ले लिया और यूके कोर्ट ने यहां पे डाइवोर्स ग्रांट भी कर दिया। अब मुझे ये बताओ, ये जो डाइवोर्स है क्या ये वैलिड होगा? क्या ये वैलिड होगा? ये जो दोनों कपल थे ये क्या थे? ये दोनों हिंदूस थे। Both these guys are Hindus and they married as per the Hindu rites and ceremonies. Hindus के अकॉर्डिंग उन्होंने शादी कर ली। अब क्या हुआ, डाइवोर्स के लिए ये कहां जाएंगे?
Whenever divorce will be granted, the divorce will be granted as per the Hindu law ना। Divorce will be granted as per the Hindu law ना। जब यहाँ पे ये दोनों की शादी हिंदू लॉ के अकॉर्डिंग हो रही है तो यूके लॉ का, यूके लॉ कैसे अप्लाई करेगा और यहाँ पे उनको डाइवोर्स कैसे मिल जाएगा? सो दिस यहाँ पे जो डाइवोर्स था, it is not valid, it is not valid. ये मैं आपको क्यों समझा रहा हूं? Who is a Hindu? Who is a Hindu? Once a party is a Hindu and is married as per the Hindu rites, then the full time during that marriage उसको यहाँ पे हिंदू राइट्स के अकॉर्डिंग अपनी लाइफ जीनी पड़ती है। एंड जब वो डाइवोर्स भी लेगा तो उसको हिंदू के अकॉर्डिंग ही लेनी पड़ेगी। उसको यहाँ पे इंडिया आना पड़ेगा, इंडिया में आके यहाँ पे केस करना पड़ेगा और यहाँ पे इंडियन लॉ के अकॉर्डिंग यहाँ पे सेक्शन 13 ऑफ द एचएमए के अकॉर्डिंग यहाँ पे लॉ, यहाँ पे डाइवोर्स लेना पड़ेगा। सो दिस यहाँ पे जो डाइवोर्स होगा that will be not valid. Who is a Hindu के कंसेप्ट में आपको सब कुछ समझाना है। इवन दो ये जो मैंने आपको अभी एग्जांपल समझाई है ना, ये Hindu Succession Act के साथ रिलेटेड नहीं है। रिलेट कर सकते हैं अगर हम प्रॉपर्टी की बात भी करें तो, पर ये इस एग्जाम्पल में रिलेटेड नहीं है। बट मैंने आपको क्यों समझाई, बिकॉज आई टोल्ड यू जो सेक्शन 2 है ना आपका, वो यहाँ पे हिंदू मैरिज एक्ट के लिए भी सेम है, Hindu adoption and maintenance act के लिए भी सेम है, हिंदू सक्सेशन के लिए भी सेम है और यहाँ पे गार्डियनशिप एक्ट के लिए भी सेम है, राइट। सो आई होप आपको ये पूरा कंसेप्ट अब समझ आ चुका होगा। एंड आज के इस लेक्चर में हम देखेंगे यहाँ पे सेक्शन 2 की explanations. In the last lecture we have covered who is a Hindu, कि हिंदू कौन है, वो हम कवर कर चुके हैं। अब हम यहाँ पे जाएंगे सेक्शन 2 की यहाँ पे कुछ एक्सप्लेनेशंस में कि यहाँ पे अगर एक बच्चा इलेजिटिमेट है तो क्या वो यहाँ पे हिंदू होगा या नहीं होगा। अगर दोनों पेरेंट्स हिंदू हैं, अगर दोनों पेरेंट्स हिंदू हैं तो चाहे बच्चा लेजिटिमेट हो या फिर इलेजिटिमेट हो, that child will always be a Hindu and Hindu Succession Act will apply upon that child. One thing. And अगर कोई एक पेरेंट यहां पे हिंदू नहीं है और सेकंड पेरेंट यहां पे हिंदू है, तो एक्सप्लेनेशन क्या बोलती है कि एक पेरेंट हिंदू नहीं है, दूसरा पेरेंट हिंदू है, उनका जो बच्चा होगा वो हिंदू होगा या नहीं होगा, that will depend upon his, upon his brought and brought up, born and brought up, कि उसकी जो यहां पे परवरिश की गई किस तरह से की गई। अगर तो उसकी परवरिश हिंदू धर्म के अकॉर्डिंग की गई, then he will be deemed to be an Hindu. यहां पे एक लीगल फिक्शन क्रिएट कर ली जाएगी, राइट। बट अगर उसकी परवरिश यहां पे हिंदू धर्म के अकॉर्डिंग नहीं हुई तो वहां पे उनको बोलोगे कि हिंदू नहीं है। And then we will see the concept of the conversion and the reconversion, कि एक इंसान यहां पे पहले हिंदू नहीं था but then he converted to the Hindu, तो उसके ऊपर एचएसए लगेगा। तो कन्वर्ट कैसे होगा? कन्वर्जन होगा तो कन्वर्जन का भी तो कोई प्रोसेस होगा ना। आज अगर मैं किसी और धर्म का हूं और अगर मैं बोलूं कि मुझे हिंदू में कन्वर्ट होना तो कैसे होऊंगा? कोई तो उसका प्रोसेस होगा, वो देखना पड़ेगा। ऑन रिकन्वर्जन, आज मैं हिंदू हूं but I converted to some another religion, I converted to the Christianity.
But then later on after 2 years I felt that that I want to reconvert to the Hinduism. तो अगर मैं रिकन्वर्ट भी कर रहा हूं तब भी मैं यहाँ पे हिंदू माना जाऊंगा, तो HSA will apply upon me at that time also. But इसका प्रोसेस क्या होगा, now let's see the यहाँ पे explanation to section 2। See the following persons are Hindus, Buddhisms, Jainisms और Sikhs by religions as the case may be. यहां पे क्या लिखा हुआ है, the following persons are Hindus, Buddhist, Jainis और द सिख्स। यहां पे सिर्फ हिंदू क्यों लिखा, क्योंकि मैंने लास्ट लेक्चर में आपको एक चीज समझाई थी ना, that these three religions, Sikhism, Jainism and Buddhism are not part of Hindu culture. ये नहीं है कि इनके अंदर है ये, कि हिंदू एक वाइडर कंसेप्ट और उसके अंदर ही है। नो, सेक्शन 2 यहां पे सिर्फ ये बोल रहा है कि Hindu succession act will apply upon these two religions also, these three religions also, because इनको भी हम हिंदू ही मानते हैं, इनको भी हम यहाँ पे हिंदू ही मानते हैं, इसीलिए यहाँ पे ये अलग अलग लिखे गए। नहीं तो the following persons are Hindus लिख देते सिर्फ, और हिंदूज में हम मान लेते हैं कि अगर हिंदू ही लिखा है तो इन तीनों को भी इंक्लूड किया गया। No, we are talking about every person, person religion of the Hinduism, Buddhism, Sikhism और द जैनिज्म, right. And as the case में भी अब बात करते हैं क्या, एनी चाइल्ड लेजिटिमेट और इलेजिटिमेट। क्या बात कर रहे हैं, इसको प्रीलिम्स के हिसाब से ध्यान रखना, लेजिटिमेट और इलेजिटिमेट, प्रीलिम्स के अकॉर्डिंग ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। Both of whose parents are Hindus, जिसके दोनों पेरेंट्स यहाँ पे हिंदूज हैं, बुद्धिस्ट हैं या जैन है या सिख्स हैं। एग्जाम्पल लो, एक एक एग्जाम्पल लो, यहां पे हस्बैंड है सिखिज्म का, ही इज अ हस्बैंड है यहाँ पे एक सिख धर्म का, और यहाँ पे जो वाइफ है वो है हिंदू धर्म की, वो है यहाँ पे हिंदू धर्म की। अब उनके यहाँ पे दो बच्चे हो गए, उनके यहाँ पे दो बच्चे हैं, एक तो यहाँ पे है लेजिटिमेट चाइल्ड और एक है यहाँ पे इलेजिटिमेट चाइल्ड। अब ये इलेजिटिमेट चाइल्ड कैसे है, इसका कंसेप्ट मैं आपको हिंदू मैरिज, हिंदू हिंदू एच एम ए जब कराऊंगा तब समझाऊंगा। अभी ये मान के चलो कि दो बच्चे हैं, एक है यहाँ पे लेजिटिमेट और एक है यहाँ पे इलेजिटिमेट चाइल्ड। तो ये जो इलेजिटिमेट चाइल्ड है ये भी यहाँ पे हिंदू माना जाएगा और Hindu Succession Act इसके ऊपर अप्लाई करेगा। HSA will apply upon the illegitimate child also if when both the parents यहां पे इधर आर हिंदू और सिख और जैनिज्म्स और बुद्धिज्म्स। समझ आई बात? और यहाँ पे जो लेजिटिमेट चाइल्ड है that child will also be यहाँ पे considered as a Hindu. HSA will apply on both of these childs. Point number 1 जो आपका एक्सप्लेनेशन का आपको यहाँ पे क्लियर हो जाना चाहिए, right. Now let's see explanation 2 का यहाँ पे part B. Any child legitimate और illegitimate one of whose parent is a Hindu.
जिनका एक पेरेंट यहाँ पे इधर हिंदू है, बुद्धिस्ट है, जैनिज्म से में है, यहाँ पे सिख है, and who is brought up as a member of the tribe, community, group और family to which such parent belong और बिलोंग्ड। यहां पे एग्जाम्पल नंबर एक और देखो। अब मान लीजिए हम बात करते हैं, यहां पे कोई लाइव एग्जाम्पल उठाते हैं, let's talk about Dharmendra and Hema Malini, और उनके बच्चे कौन है? सन्नी देओल, बॉबी देओल, है ना। अब धर्मेंद्र क्या है? जब जहां पे धर्मेंद्र ने यहां पे मुस्लिम कन्वर्ट में हो गया था वो, मान लीजिए यहां पे, सॉरी, यहां पे हेमा मालिनी के साथ इनका बेटा नहीं था, ये सन्नी देओल बॉबी देओल ये पहली वाइफ के साथ था, तो हम यहाँ पे एग्जाम्पल चेंज कर रहे हैं, राइट। नाउ सी, समझ गए ना आप लोग कि अगर जो सन्नी देओल और बॉबी देओल है इनके ही बेटे हैं, बट पहली वाइफ के साथ बेटा था इनका, हेमा मालिनी के साथ बच्चे वो ईशा देओल है, राइट। नाउ लेट्स सी, यहाँ पे एग्जाम्पल लीजिए, हस्बैंड है यहाँ पे Muslim and wife is a Hindu, and wife is a कौन? हिंदू और इधर सिख और जैनिज्म में है या फिर ये बुद्धिस्ट है। अब इन दोनों की यहां पे शादी हो गई, इन दोनों की यहां पे शादी हो गई और इनका यहां पे एक बच्चा है। अब ये बच्चा चाहे लेजिटिमेट हो चाहे इलेजिटिमेट हो, बात ये है कि क्या ये बच्चा इसके ऊपर एचएसए अप्लाई करेगा या नहीं करेगा, Hindu Succession Act इसके ऊपर अप्लाई करेगा या नहीं करेगा। अब वो कब करेगा, it will depend upon the his born and brought up. क्या लिखा है यहां पे, see, and who is brought up as a member of the tribe. अगर ये बच्चा यहां पे मान लीजिए यहां पे जो वाइफ थी वो सिख में थी और जो बच्चे को यहां पे बचपन से ही यहां पे पगड़ी पहना दी गई, बचपन से वो यहाँ पे बच्चा पगड़ी पहन के स्कूल में जाता है, उसकी पूरी लाइफ वो ऐसी गया, he is brought up as a community of the Sikh community, Sikh community के साथ ही उसकी यहाँ पे पूरी की पूरी ब्रॉटअप हुई। ये जो फैक्टर होगा it means that person is यहाँ पे born and brought up as a Sikh, so that person उसके ऊपर यहाँ पे एचएसए अप्लाई करेगा। बट अगर वहीं पे हम बच्चे को देखते हैं that his born and brought up is as per the father, वो यहाँ पे मुस्लिम धर्म के अकॉर्डिंग वो सारी अपनी जिंदगी व्यतीत कर रहा है, then it means उसके ऊपर एचएसए अप्लाई नहीं करेगा and that child will be deemed to be the Muslim, right. इसी के यहाँ पे अभी आप देखते हैं, और एक चीज आपको जो मेन चीज ध्यान रखनी है, ये बच्चा चाहे लेजिटिमेट है चाहे इलेजिटिमेट है, सेक्शन 2 में there is no distinction between the legitimate child और the illegitimate child, right. Then let's talk about any person who is a convert or reconvert to the Hindu, Buddhist, Jainism or Sikh religion. कोई भी इंसान जिसने अभी यहाँ पे अपने आप को कन्वर्ट कर लिया either to Hindu, either to Buddhist, either to Jainism और to the Sikhs, then he will be deemed to be a Hindu और he is reconverted to that religion. अगर मैं आज यहाँ पे हिंदू और मैंने आपको यहाँ पे अपने आप को क्रिश्चियनिटी में कन्वर्ट कर लिया और बाद में मैंने आपको फिर से हिंदू में कन्वर्ट कर लिया, which means I am reconverted to the Hindu religion, so HSA will apply upon me.
और अगर मैं आज यहाँ पे हूं ही क्रिश्चियनिटी धर्म का and I converted to the Hinduism, then also HSA will apply upon me. But इसके ऊपर हमें ये देखना होगा कि भाई कन्वर्जन होगा कैसे, how will a person convert, right. और ये जो सेकंड एग्जांपल था ना जिसकी हम बात कर रहे थे, any child legitimate or illegitimate, one of whose parent is a Hindu and another is of the another religion, right. इसके ऊपर आप एक केस देख सकते हो, that is the case of the Indira Gandhi versus Maneka Gandhi. जो हम सेकंड एक्सप्लेनेशन की बात कर रहे हैं, इंदिरा गांधी वर्सेस मेनका गांधी की भी, राइट। यहां पे इस केस में भी यही प्रॉब्लम थी, because Indira Gandhi is Hindu and her husband was of the Muslim religion. तो उनका जो आगे बच्चा था उस केस में जो बात थी वो भी इस केस के ऊपर अप्लाई करता है। एट प्रेजेंट मुझे ध्यान नहीं आ रहा, बट आपको समझ आ गई होगी मेरी पूरी बात, और वही मेरा काम है, आपको कंसेप्ट समझाना है। सन्नी देओल वाला कंसेप्ट अब भूल जाओ, इसी एग्जांपल पे आ जाओ। Alright, now let's talk about the conversion and the reconversion. See, अब now A is a Muslim, A is a Muslim and he converted to Hindu dharma. He is converted to Hinduism. The moment he is converted to Hindu, HSA will apply upon him. HSA will apply upon him. Now what happened is, A is a A is a Hindu and he converted to Muslim religion. He converted to Muslim religion. But after converting to Muslim religion, he again converted to the Hinduism. He again converted to the Hinduism. It means HSA will again apply upon him. HSA will again apply upon him. अब हम बात करेंगे यहाँ पे कि भाई कन्वर्जन तो हमने देख लिया कि कन्वर्जन होने से यहाँ पे आप हिंदू लॉ में वन, हिंदू HSA आपके ऊपर अप्लाई करेगा, आप हिंदू माने जाओगे। बट कन्वर्जन कैसे करोगे? For that we have a judgment, Mohandas versus Devaswom Board 1975, Kerala High Court की जजमेंट है and it is a very important judgment. ये जजमेंट आप भी एक्चुअली यहाँ पे तीन तरीके बताए गए थे, three categories, three, three points in which यहाँ पे we can convert to the Hinduism, right. The court held that, the court held that when a person, when a person, the court held that when a person declares that he is a follower of the Hindu faith, क्या कर रहा है वो यहाँ पे डिक्लेयर कर रहा है। He is just declaring that he is, uh, he is a follower of the Hindu faith, and if such a declaration is a bona fide, क्या होगा यहाँ पे? First is declaration.
and that declaration is a bona fide declaration, यानी कि in the good faith. Declaration is given in the good faith, bona fide declaration, and not made with any ulterior motive or intention. It amounts to have, uh, it amounts to his having accepted the Hindu approach to the world. It means now he has accepted the Hindu approach to the world. और इसको हम क्या बोल रहे हैं यहाँ पे, फॉर्मल डिक्लेरेशन। पॉइंट्स को ध्यान में रखने के लिए क्या है, फॉर्मल डिक्लेरेशन, फॉर्मल डिक्लेरेशन करके that I am a person of the Hindu religion and, uh, and there is a bona fide regulation. यहाँ पे मैंने bona fide declaration किया that I am following Hindu, so it will be a formal declaration. Point number two, <clears throat> point number two, right? If he expresses, if he undergoes a formal ceremony of conversion, reconversion prescribed by the caste or community to which he converts or reconverts, क्या बोलते हैं, मैंने पॉइंट आपको यहाँ पे दोबारा लिख दिए। If he undergoes a formal ceremony, ये क्या आ गया आपका फॉर्मल सेरेमनी, दैट अगर मुझे यहाँ पे सिखिज्म में कन्वर्ट होना है तो सिखिज्म के धर्म में अगर कोई फॉर्मल सेरेमनी है कि अगर आपको सिखिज्म में कन्वर्ट होने के लिए ये सेरेमनी आपको कंडक्ट करनी पड़ेगी, अगर आप उसको अंडरगो करते हो, अगर आप उस यहाँ पे उस, अ, सेरेमनी को कंडक्ट करते हो, which means you have converted to that religion, and the moment you have converted to the Sikhism, it means HSA आपको अप्लाई करेगा, right? So if he, if he expresses a bona fide intention to become a Hindu accompanied by unequivocally conduct, expressing the intention coupled with the acceptance of him as a member of the community to into which into the fold of which he has, uh, converted himself to the Hindu, and if he declares that he is a Hindu. एक तो हो गई आपकी यहाँ पे फॉर्मल डिक्लेरेशन, एक तो हो गई यहाँ पे आपकी फॉर्मल डिक्लेरेशन, अनदर is यहाँ पे your implied conduct. Second point जो है आपका यहाँ पे which talks about the implied conduct and first talks about the formal ceremony. Formal ceremony, या तो आप यहाँ पे फॉर्मल सेरेमनी कर लो, किसी भी जहां पे भी जो भी आप किसी भी धर्म में आप कन्वर्ट होना चाहते हो उसकी ceremony, you have undergone that ceremony, one thing. Another is the formal declaration, and the declaration should be the should be of the bona fide nature. It should not be of any ulterior motive. आपकी इंटेंशन यहाँ पे बैड इंटेंशन नहीं होनी चाहिए। And then another is the formal declaration. All right, so this is how a non-Hindu can become Hindu by conversion in the following ways, right?
And in this lecture, lecture number 4 of the Hindu Succession Act, we are going to cover the most important part of the Hindu Succession Act, that is Hindu joint family. Hindu joint family का पार्ट कौन-कौन होगा और कौन-कौन नहीं होगा, फर्स्ट ऑफ ऑल। और हिंदू जॉइंट फैमिली कब होती है, उसकी प्रिजम्पशन क्या है।
बाय लॉ क्रिएट की जाती है या फिर एक्ट ऑफ द पार्टीज के साथ यहाँ पे होती है कि दो लोगों ने यहाँ पे आपस में पार्टनरशिप कर ली कि हम यहाँ पे हिंदू ज्वाइंट फैमिली को यहाँ पे बना रहे हैं। दो दोस्त है यहाँ पे और बोल रहे हैं कि हम दोनों आज से एक हिंदू ज्वाइंट फैमिली की तरह रह रहे हैं। Can they do that? No, they can not do that because Hindu joint family is an existence by law and not by the creation of any of the parties, not by the act of the parties. कोई पार्टनरशिप नहीं है ये, राइट। हिंदू ज्वाइंट फैमिली का पूरा का पूरा यहाँ पे कंसेप्ट समझेंगे। लेट्स सी क्या कुछ हम इसमें देखने वाले हैं। See, Hindu joint family, coparceners and the Hindu joint Hindu family as per the Mitakshara, as per the Mitakshara law. See, we are going to cover first of all Hindu joint family का concept, then we are going to see the Hindu coparcenary. ये पूरा का पूरा एक ही चैप्टर चलेगा आपका, लेक्चर्स आपके पांच छह चलेंगे, लेक्चर्स तो इस पे चलेंगे ही पांच छह छह ज्यादा भी चल सकते हैं। Then we will see the concept of the joint family property, separate property and the distinction between the coparcenary property and the separate property. Simple सा डिस्टिंक्शन तो अभी बता देता हूं कि कोपार्सनरी प्रॉपर्टी होती है जो आपकी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है, जो बाय बर्थ जिसमें आपका यहाँ पे राइट हो जाता है और वो इंटरेस्ट विद बर्थ यहाँ पे फ्लक्चुएट होता रहता है। एंड द सेपरेट प्रॉपर्टी होती है जो आपने खुद अपनी कमाई से वो प्रॉपर्टी कमाई है, यानी कि वो प्रॉपर्टी आपको अपने फादर से नहीं मिली, आपको अपने ग्रैंडफादर से नहीं मिली, वो एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी नहीं है, आपने अपनी मेहनत के साथ एक प्रॉपर्टी बनाई which is your separate property. तो उस प्रॉपर्टी में किसी का भी हक नहीं होता except you, and you can dispose of that property in any of the way you want. But जो कोपार्सनरी प्रॉपर्टी होती है, यानी कि अनडिवाइडेड प्रॉपर्टी होती है, यानी कि अनडिवाइडेड एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी होती है, वो प्रॉपर्टी होती है जो ancestral property which gives the right to every coparcener in that property by birth. और कोपार्सनर्स कौन होते हैं उसके लिए हमें वो देखना पड़ेगा। बट कोपार्सनर्स को देखने से पहले कि कोपार्सनर्स कौन है उसको पहले हमें समझना पड़ेगा हिंदू ज्वाइंट फैमिली क्या होती है। नॉर्मल सी टर्म है हिंदू ज्वाइंट फैमिली। आजकल हम क्या देखते हैं, आजकल तो हम देखते हैं कि भाई अब हिंदू ज्वाइंट फैमिली का कंसेप्ट ही नहीं है, बहुत कम यहाँ पे फैमिलीज रह गई जो यहाँ पे हिंदू ज्वाइंट फैमिली की तरह रह रही है, क्योंकि यहाँ पे अब यहाँ पे न्यूक्लियर फैमिलीज है, सिंगल सिंगल फैमिलीज है, लोगों में पार्टीशन हो चुका है, सबका अपना अपना घर है। बट जो पहले का जमाना था, एक ही घर में सारे भाई रह रहे हैं, उनकी वाइफ रह रही है, उनके बच्चे रह रहे हैं, वो क्या होती थी हिंदू ज्वाइंट फैमिली। मेन चीज यही है that there is one common male ancestor. एक यहां पे इंसान बैठा है कॉमन मेल एंसेस्टर, और उनके नीचे पूरी की पूरी फैमिली है। कहां तक है? Up to any degrees of the generation.
अगर आपके यहाँ पे एक एंसेस्टर बैठे हैं, उनके बाद की जनरेशन, उसके बाद की जनरेशन, चाहे 10 जनरेशन चली जाएं, if you still sitting there, it means it is a Hindu joint family. There should be a common male ancestor. But क्या कॉमन मेल एंसेस्टर उनकी कभी डेथ नहीं होगी? 150 साल के हो गए भाई साहब, 10 जनरेशन हमने गिन ली, क्या 150 साल हो गए उनकी डेथ नहीं होगी? क्या जिस दिन उनकी डेथ हो जाएगी वो जॉइंट फैमिली, Hindu जॉइंट फैमिली नहीं रहेगी? It will still be a Hindu joint family, because जो कॉमन मेल एंसेस्टर है, he is he uh, he is, uh, he is he should be there at the existence of the Hindu joint family. Hindu joint family की एग्जिस्टेंस के टाइम में एक कॉमन मेल एंसेस्टर का होना जरूरी है। कॉमन मेल एंसेस्टर का यहां पे जरूरी है होना। But for the continuance of the family, एक बारी होगी फैमिली चल पड़ी, उसके बाद अगर फैमिली को कंटिन्यू करने के लिए उनकी जरूरत नहीं है। पूरा का पूरा कंसेप्ट समझेंगे, विद डायग्राम समझेंगे, आगे बढ़ते हैं, राइट। नाउ लेट्स सी, पहले एक डायग्राम समझते हैं हम इसके ऊपर, फिर बात करेंगे। सी यहां पे क्या है, there is a husband and wife, father है और उसकी यहाँ पे वाइफ है। अब ये मैंने एक डायग्राम बनाया आपको, अब हम इसमें देखेंगे कि हिंदू ज्वाइंट फैमिली क्या है। पहली बात तो समझ लो, हिंदू ज्वाइंट फैमिली में every person will be included, uncle ji, भतीजा, नेफ्यू, नीस, आंटियां, आम मासी वगैरह सब कुछ यहाँ पे हिंदू ज्वाइंट फैमिली में इंक्लूड होंगे। क्यों होंगे? बिकॉज कि ये कोपार्सनरी की बात नहीं कर रहे हैं हम, हिंदू ज्वाइंट फैमिली की बात कर रहे हैं। और वो देखते हैं इनमें से कौन कौन सा नहीं होगा। सारे बेटे और सारी बेटियां आपकी को हिंदू ज्वाइंट फैमिली में मानी जाएंगी। क्या उनकी वाइफ मानी जाएंगी? लेट्स सी, एक एक करके यहाँ पे बात करते हैं। फादर साहब यहाँ पे हैं हमारे common male ancestor, he is there as a common male ancestor. When he is there as a common male ancestor, क्या इनकी जो वाइफ होगी, क्या वो हिंदू ज्वाइंट फैमिली का पार्ट होगी? हिज वाइफ, क्या ये हिंदू ज्वाइंट फैमिली का पार्ट होगी? Yes. Wife of all the male members in the family will be the part of the Hindu joint family. आपके बेटे की वाइफ, उसके बेटे की वाइफ, सबकी wife will be the part of the Hindu joint family. One thing जो क्लियर हो गया, आपके साथ साथ लिखते रहो पॉइंट्स, मैंने तो लिखा ही हुआ है, आप भी लिखते रहो, राइट। फर्स्ट थिंग यहाँ पे होगी कि उनकी वाइफ भी यहाँ पे हिंदू ज्वाइंट फैमिली का पार्ट होगी। Now let's talk about his son S one. Obviously he will be the part of the joint family, और उसकी वाइफ वो भी होगी। मैंने क्या बोला अभी, wife of all the male members will be the part, will be will be the part of the Hindu joint family. तो जो इनकी वाइफ होगी वो भी यहाँ पे हो जाएगी Hindu joint family. उसी तरह से इन दोनों को भी हम हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट बोल देंगे। अब हम बात करते हैं डॉटर। क्या डॉटर हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट होगी? Daughter is a part of the Hindu joint family until she gets married. जिस दिन उसकी शादी हो गई, अब ये जो किसी की वाइफ है, मेरी बात सुनो यहाँ पे, जो आपके बेटे की वाइफ है वो भी तो किसी के घर से आई है, किसी के घर से आई है ना, जो अपने वो घर से आई है, जब तक उसकी शादी नहीं हुई थी she was part of the joint family in that family. पर जब शादी हो गई तो अब इस फैमिली में क्या क्या बन चुकी है, she is a part of joint family property in this family. उसी तरह से आपकी जो बेटी है, आपकी जो बेटी है, जब तक उसकी शादी नहीं हुई she is a part of the joint Hindu family. But the day she gets married, यहां पे क्या है, उसका हस्बैंड भी है, the day she gets married it means अब ये आपकी फैमिली में हिंदू जॉइंट फैमिली नहीं बन जाएगी। अब now she is not the part of the Hindu joint family in this family, but ये हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट होगी कहां पे, अपने हस्बैंड की फैमिली में। इसकी हस्बैंड भी की फैमिली चल रही होगी तो उसमें ये कन्वर्ट हो जाएगी। तो daughter till she gets married she is part of the Hindu joint family in her father's in her father family, and after the marriage she is still the part of the Hindu joint family in her husband's family. But she cannot be the part of the joint Hindu family in the both the cases. कि भाई मैं इधर भी हूं उधर भी हूं, ऐसा नहीं होगा। The day she gets married she is not the part of the Hindu joint family इस फैमिली में। समझ आ गई ये बात? Now it means जिस दिन इसकी शादी हो गई she is not part of the Hindu joint family, and obviously उसका जो हस्बैंड होगा वो भी नहीं है। जो इसके बच्चे होंगे वो कहां पे होंगे, they are also the part of joint family, Hindu joint family, अपने फादर की फादर की फादर की फैमिली में, अपने इधर नाना जी की फैमिली में वो हिंदू जॉइंट फैमिली में नहीं आएंगे, बट अपने फादर की फैमिली में वो हिंदू जॉइंट फैमिली में होंगे। Which means ये जो पूरा केस है, डॉटर, उसका हस्बैंड और उनके आगे बच्चे, ये इस जॉइंट फैमिली में नहीं होंगे, ये इस जॉइंट फैमिली का पार्ट नहीं होंगे। इन सब पे हमने मार दिया है कांटा। क्या बोला मैंने? Till the day she gets married she is the part of the joint family. Till after after she after she is married she is now the part of the joint family in the another family, right? अब हम इनकी बात करते हैं। ये सन आपका जॉइंट फैमिली में था, उसकी वाइफ जॉइंट फैमिली में थी और उनके बच्चे भी जॉइंट फैमिली माने जाएंगे। ये जो डॉटर है, यहाँ पे जो डी थ्री है, जो डॉटर है, क्या ये जॉइंट फैमिली में होगी?
क्वेश्चन खुद से पूछो, क्या ये जॉइंट फैमिली में होगी? क्या कहीं पे भी मैंने इसका साथ में हस्बैंड बनाया? She is still not married, she is still not married, it means she is still the member of the Hindu joint family, she is still the member of the Hindu joint family. So यहाँ पे ये भी हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट होगी। इधर बात करते हैं S3 and W. S3 and W will always also be part of the Hindu joint family. क्यों? बेटा है भाई, उसके दादाजी की फैमिली चल रही है, कॉमन मेल एंसेस्टर बैठे हैं, उनकी वाइफ भी हो जाएगी। All the wives of any male members in the family will be the part of the Hindu joint family. But यहाँ पे जो वाइफ्स होती है ना, उनको यहाँ पे पार्टीशन का राइट नहीं मिलता, ये हमें समझना है। ये तो आगे मैं समझाऊंगा भी, अभी समझ लो कि यहाँ पे देखो सन के पास तो पार्टीशन का राइट होता है अगर उनके पास अंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, कोपार्सनरी प्रॉपर्टी है, वो बोलेंगे कि बाय बर्थ मेरा राइट है इस प्रॉपर्टी में, मुझे पार्टीशन चाहिए। वाइफ को कभी नहीं मिलता। वाइफ को क्या राइट मिलेगा? Right to maintenance, right to residence, ये सब राइट्स उनको मिलते हैं। और अपने हस्बैंड की फैमिली, हस्बैंड की प्रॉपर्टी में उसको वहां पे राइट मिलेगा, राइट। तो यहाँ पे S3 and W will also be the part of Hindu joint family. And what about D2? She is also not married, it means she is a part of the Hindu joint family. Now let's talk about S6 and D6. जो S6 है, it means ये जनरेशन देखो कौन सी हो गई, जनरेशन नंबर 1 यहाँ पे है ये। Then we have the second generation जो उनके आगे बच्चे हैं, and then this is the third generation, and then this is the fourth generation. जो मैं बात कर रहा हूं S6 and D6 की, fourth generation, they are also part of the Hindu joint family. But जो हम बात करेंगे D6 की, उसकी यहाँ पे शादी हो चुकी है। अगर D6 is already married, it means the day she got married she is not the member of the Hindu joint family. Now she is a member of the Hindu joint family in her husband's family. Point number 1 clear हुई। अब इसको मैं थोड़ा सा एक ट्विस्ट करूंगा। बात करो मान लो कि इनमें से एक बच्चा, ये जो S1 था, he was an adopted son, लिखो इसको। अभी तक हम बात कर रहे थे कि नेचुरल सन्स थे S1, S2 and W, right. Now if S1 is an adopted son, तो क्या वो adopted son Hindu joint family का पार्ट बनेगा? मैंने आपको अभी तक क्या समझा है that Hindu joint family is a creation of law and it does not and it cannot be created by the act of the parties. Parties यहाँ पे आपस में एग्रीमेंट करके नहीं कर सकते। हिंदू जॉइंट फैमिली में आप अगर किसी को इंक्लूड कर रहे हो तो कैसे करोगे? आप अडॉप्शन कर सकते। अगर यहाँ पे ये S1 adopted child होता, then also he will be the part of the Hindu joint family, which means law की क्रिएशन नहीं है, but by the act of the parties यहाँ पे हमने थ्रू लॉ इसको यहाँ पे अडॉप्ट कर लिया, और अडॉप्ट करने के बाद this child will be the will be the part of the Hindu joint family. And another exception क्या होगी कि जो डब्ल्यू है, किसी की भी वाइफ है, शादी के बाद हम हिंदू जॉइंट फैमिली में भी किसी को भी लेकर आ सकते हैं। दो एक्सेप्शन समझो यहाँ पे कि हिंदू जॉइंट फैमिली एक चल रही है, फैमिली चल रही है कि बेटा उनके आगे बेटे, उनके आगे बेटे, बट कैसे उनका हिंदू जॉइंट फैमिली में कोई नया बंदा कैसे एंटर कर रहा है, इधर बाय अडॉप्शन और बाय द मैरिज, इधर बाय अडॉप्शन और बाय मैरिज। आई होप आपको ये डायग्राम अच्छे समझ आ गया होगा। नाउ वन थिंग, एक चीज आपको ये देखनी है कि ये देखा आपने कि ये फर्स्ट जनरेशन है, सेकंड जनरेशन है, थर्ड जनरेशन है, फोर्थ जनरेशन है। क्या इसके बाद अगर कोई फिफ्थ जनरेशन भी होती, अगर कोई सिक्स्थ जनरेशन भी होती, सेवंथ जनरेशन भी होती, जितनी भी जनरेशन होती, क्या वो जॉइंट फैमिली में होती? क्या वो हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट होती? Yes. There is no limit to the degree of the joint family. Hindu joint family की कोई भी यहाँ पे डिग्री में कुछ भी नहीं है, चाहे पंद्रह फैमिलीज चली जाए नीचे, चाहे बीस चली जाए। कोपार्सनरी की अगर बात करते हैं then it is limited to the fourth degree, तो फोर्थ डिग्री तक वो लिमिटेड है। बट हिंदू जॉइंट फैमिली में जितनी भी नीचे तक ले जाओ आप इसको, everyone will be the part of the Hindu joint family except one, except whom, married daughters. अगर कोई डॉटर मैरिड हो चुकी है, she will not be the part of the Hindu joint family now. Clear हुई बात? Moving ahead, see now, now see the institution of the joint family, uh, institution of the joint Hindu family is peculiar and unique institution of the Hindus. अब इसके जो भी आपका डिक्टेशन का पार्ट है, जो आपका कंसेप्चुअल पार्ट है, दोबारा समझो इसको एक एक पॉइंट की तरह, इसको आपको लिखना भी है। A joint Hindu family, a joint Hindu family consists of all persons, consists of all persons lineally descendant, नीचे जा रहे हैं, lineally descendant मतलब डिसेंडिंग ऑर्डर में, lineally descendant from a common ancestor, from a common ancestor, समझ आ गई बात, common ancestor, and includes their wives, and includes their wives and unmarried daughters, and unmarried daughters. कोई भी यहाँ पे इंसान होगा, उसकी wife, the wives of the married sons, uh, wives of the any male member in the joint family, they all will be the part of the joint Hindu family. And also the unmarried daughters will be the part of the joint Hindu family. A daughter, a daughter ceased to be a member of her father's family. A daughter ceased to be a member of her father's family on marriage, on marriage, and become a member of her husband's family, and become a member of her husband's family.
समझ आ गई बात? अब एक बात समझो, क्या सी एक यहां पे ना माइंड में ना एक प्रिजम्पशन बनी हुई है लोगों के कि हिंदू जॉइंट फैमिली तब होती है जब यहां पे एक जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी होती है। मान लीजिए कि 10 लोग हैं फैमिली में, एक जो प्रिजम्पशन बनी हुई है कि ये हिंदू जॉइंट फैमिली कैसे है, कैसे है भाई कि यहां पे इनकी एक प्रॉपर्टी है जो पूरी की पूरी फैमिली की है, एंड दे ऑल यहाँ पे खाना वाना सब लोग खा, साथ में खाते हैं, वर्शिप साथ में करते हैं, इट मीन्स एक ही घर में रह रहे हैं, साथ में खाना खा रहे हैं, साथ में वर्शिप कर रहे हैं, और उनके नाम पे भी प्रॉपर्टी भी है। ये एक नॉर्मल फंडा सबके दिमाग में बना कि हिंदू ज्वाइंट फैमिली। अभी आपने भी सोचा होगा कि हिंदू ज्वाइंट फैमिली, आपने इमेजिन किया होगा कि मेरे एक फ्रेंड हैं जिनकी ज्वाइंट फैमिली है, वो 3 भाई, उनके दो, दो चाचे, सब कुछ एक ही फैमिली में रह रहे हैं, बहुत बड़ी फैमिली है। क्या जरूरी है कि एक ही घर में रहना है? Is it necessary that they should be living in the same house और दे शुड बी ईटिंग, एक ही घर में वो खाना खा रहे हो, एक ही जगह पे पूजा कर रहे हो? No, it is not necessary. सबका घर अलग अलग हो गया, कोई दिक्कत नहीं है भाई, कोई दिक्कत नहीं है, they are still members of the Hindu joint family जब तक यहां पे पार्टीशन नहीं हुआ। ओनली केस, अगर हम बोले कि ओनली केस जब यहाँ पे हिंदू ज्वाइंट फैमिली नहीं रहती, दैट इज व्हेन यहाँ पे पार्टीशन जब हो जाता है, जब यहाँ पे पार्टीशन होता है फैमिली में। टिल देयर इज पार्टीशन, जब तक यहाँ पे पार्टीशन नहीं होता, चाहे वो कहां पे रह रहे हैं, चाहे उनके पास यहाँ पे प्रॉपर्टी साथ में कोई जॉइंट प्रॉपर्टी है भी या नहीं है, सब कंगाल हो गए, सब सड़क पे हैं, सब सड़क पे हैं, they are still members of the joint family. The legal presumption is that till there is any partition, till there is any partition in the family, it will be presumed कि आज भी यहां पे एक जॉइंट फैमिली चली हुई है। समझ आई बात? एंड वन थिंग जो आपको समझनी है यहाँ पे, that existence of the joint family property is not necessary for Hindu joint family. Joint family property का होना एसेंशियल कंडीशन नहीं है for Hindu joint family, because अगर हिंदू जॉइंट फैमिली है तो यहां पे वो बाद में अपने एफर्ट्स के साथ भी तो प्रॉपर्टी लेकर आ सकते हैं और प्रॉपर्टी कमा लेंगे और मनी कमा लेंगे, बट यहां पे प्रॉपर्टी होना ये कोई नेसेसरी कंडीशन नहीं है, right. See point number 2, an undivided Hindu family, an undivided Hindu family is ordinarily, is ordinarily joint not only in state but also in food and worship. यानी कि एक हिंदू फैमिली जो अनडिवाइडेड होती है वो यहाँ पे प्रॉपर्टी में भी ज्वाइंट होती है और फूड एंड वर्शिप में भी होती है normally. But the existence of the joint estate, existence of the joint estate is not an essential requisite to constitute a joint family. Normally उनकी यहाँ पे प्रॉपर्टी साथ होती है, जो हम देखते हैं वो साथ में खाना पीना खाते हैं, एक ही घर में रहते हैं, but it is not an essential requirement for a joint family which does not own any property may nevertheless be joint. अगर एक फैमिली है जिनके पास उनकी आप कोई कॉमन स्टेट नहीं है, that also can be a joint family property. And mere severance in the food and worship does not operate as separation. अगर वो खाना पीना अगर उनका अलग अलग चल रहा है, that does not mean कि वो हिंदू जॉइंट फैमिली नहीं रही। एक घर है, एक घर है, दो बच्चे हैं, दोनों की शादी हो चुकी। अब पापा ने क्या किया कि भाई दोनों बच्चों को अलग अलग घर बना दिया, कल में इनको लड़ाई ना हो, लड़ाई ना हो इसलिए अलग अलग घर बना दिया। बट दोनों बच्चे एक ही बिजनेस में जा रहे हैं, साथ में सुबह सुबह काम करते हैं। Just because they have different homes, उनके बच्चे अलग अलग स्कूल में पढ़ रहे हैं, क्या हम उनको बोल देंगे कि भाई ये हिंदू ज्वाइंट फैमिली नहीं? They are still joint, they are still joint. तो अभी तक पार्टीशन नहीं हुआ। द मोमेंट एक बच्चे ने यहाँ पे पार्टीशन मांग ली और पार्टीशन हो गया, then it will be deemed that अब there is no Hindu joint family. Partition is the only cause यहाँ पे जो हिंदू ज्वाइंट फैमिली को तोड़ सकता है, नथिंग एल्स कि आपके पास प्रॉपर्टी नहीं रही, आपको ये सब नहीं है, वो सब नहीं होगा, right. Moving ahead, see the next point. See, possession of the joint family property is not a necessary requisite. कि जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी की पोजेशन भी होना कोई रिक्विजिट नहीं है, यानी कि एक ही घर में रहना, for the constitution of a joint family property. Hindu gets a Hindu gets a joint family status by birth, that is by the creation of law. पैदा होने से ही आप उस फैमिली में एक हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट बन चुके हैं। And joint family property is an only an adjunct in the family property. The moment you have taken the birth in a family, it means you are part of the Hindu joint family. Even though family यहाँ पे एक ही पोजेशन में नहीं रह रही है, अलग अलग जगह पे रह रही है, that it won't matter. Hindu joint family is a creation of creation of law, creation of law. A joint or undivided Hindu family, a joint or undivided Hindu family may consist of a single male member and a widows of the deceased male members. कैसे हम बात करें इतने बड़े परिवार की, अब क्या हुआ, पूरे परिवार में सब मर गए, एक एक्सीडेंट हुआ, सब मर गए, सब के सब मर गए, दो भाई मर गए, माता पिता की डेथ हो गई। हुआ क्या, एक बेटा मर गया और यहाँ पे उसकी भाभी, that is the widow of widow of his brother, Widow of his brother. अब मैंने आपको एक कंसेप्ट समझाया था that there should be a common male ancestor, कि एक कॉमन मेल एंसेस्टर होना चाहिए, बट फादर की तो डेथ हो चुकी है, तो क्या अब यहाँ पे जॉइंट फैमिली रहेगी? रहेगी। मैंने आपको साथ में ये भी समझाया था कि जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी के, हिंदू जॉइंट फैमिली के लिए common male ancestor should be there at the existence of the family, but for the continuation of the joint family उसकी जरूरत नहीं। एक बार ही यहाँ पे जॉइंट फैमिली के लिए यहाँ पे कॉमन मेल एंसेस्टर चाहिए, बट उसके बाद इवन दो ही डाइज, उनकी डेथ होने से कुछ नहीं होगा, यहाँ पे आगे फैमिली कंटिन्यू चलेगी, उनको हिंदू जॉइंट फैमिली ही बोलेंगे। द ओनली कॉज जो हिंदू हिंदू जॉइंट फैमिली को तोड़ सके वो क्या है? पार्टीशन। वो क्या होगा? पार्टीशन। तो यहाँ पे एक तो बेटा बच गया और यहाँ पे बच गई विडो ऑफ हिज ब्रदर। तो क्या इनको हम हिंदू जॉइंट फैमिली बोलेंगे? यस। कल को इसकी शादी हो जाएगी, इसके आगे बच्चे हो जाएंगे, तो क्या ये जॉइंट फैमिली नहीं होगी? होगी, because it is still in the continuance. एक कॉमन मेल एंसेस्टर थे जिनकी अब डेथ हो चुकी है और ये आगे कंटिन्यू कर रहे हैं। समझ आई बात? और एक चीज और, अगर कोई एक ही इंसान रह जाए, अकेला सन रह जाए, तो क्या यहाँ पे सब मर गए, एक ही बच्चा रह गया, तो क्या उसको हिंदू जॉइंट फैमिली बोलेंगे? नहीं। There should be at least two members. दो मेंबर्स का होना वहां पे जरूरी है, चाहे वो दोनों मेंबर्स यहाँ पे दो विडोज ही क्यों ना हो, दो विडोज ही क्यों ना हो, बाकी सब की डेथ हो गई, अगर दो विडोज भी हैं तो किसी बच्चे को अडॉप्ट कर सकते हैं, वो जॉइंट फैमिली आगे चल पड़ेगी। Because they were part of the joint family and the joint family was already in the existence because of the common male ancestor, they can continue the joint family. समझ आई बात? See, point number, uh, for instance, a joint Hindu family may consist of a male Hindu, his wife and his unmarried daughter. जो ये पॉइंट पढ़ रहे हैं हम, joint or undivided Hindu family may consist of a single male member and widows of the male deceased members, deceased male members. For instance, a joint family may consist of a male Hindu, his wife and his unmarried daughter. And his unmarried daughter. It may similarly consist of a male Hindu and the widow of his deceased brother. It may even consist of two female members. अगर दो विडोज भी हों तो भी वो जॉइंट हिंदू फैमिली बोली जाएंगी। और इसके ऊपर एक केस आएगा, आपको मैं आगे करवाऊंगा। एक प्रॉपर लैंडमार्क जजमेंट है जिसमें ये बोला गया है that the two, uh, two widows are still the part of the Hindu joint family because they have the right to adopt a child. और जब एक बारी चाइल्ड को अडॉप्ट कर ले तो आगे जनरेशन चल जाएगी, लेगेसी चलेगी। However, there must be at least two members to constitute it. एक इंसान नहीं चला सकता, तो दो बंदे होने जरूरी हैं। An unmarried male Hindu or on partition does not by himself alone constitute a Hindu joint family. Example, see, अब हम बात करते हैं कि एक यहाँ पे फैमिली थी, This was the joint family, father, wife और उनके यहाँ पे दो बच्चे हैं, उनके यहाँ पे दो बच्चे हैं और एक की यहाँ पे शादी हो चुकी है। अब ये जो था इसने बोला कि मुझे पार्टीशन चाहिए, मैं आउट ऑफ इंडिया जा रहा हूँ, मुझे कनाडा जाना है, मैं वहीं पे रहूंगा, मुझे पार्टीशन चाहिए। उसने यहाँ पे पार्टीशन किया और ये चला गया Canada. Now he is alone there, ये ऐसे यहाँ पे वहां पे अलोन है। इसकी तो यहाँ पे जॉइंट फैमिली चलती रहेगी because उसकी वाइफ उसके साथ है, आगे बच्चा आ जाएगा। पर जो ऐसा अकेला रह गया, ही इज सिंगल मेंबर, तो ये यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली उसकी नहीं चलेगी। हिंदू जॉइंट फैमिली से बाहर भी हो चुका है and he is not continuing any family. वो कब होगी? जब इसकी शादी होगी, वहां पे वो कॉमन मेल एंसेस्टर हो जाएगा, टॉप मोस्ट मेंबर, उसके बाद उसकी फैमिली वहां पे चलेगी। समझ आई बात? Moving ahead, see for the taxation purpose. अब ये भी पॉइंट बहुत जरूरी है समझना आपको। मैंने आपको फर्स्ट लेक्चर में समझाया था Hindu undivided family and Hindu joint family, Hindu undivided family and Hindu joint family. Even though इनको हम सिनोनिम्स मानते हैं, बट एक्चुअली में इनकम टैक्स के अकॉर्डिंग इसको सिनोनिम नहीं माना जाता। इनकम टैक्स एक्ट में इसको हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली लिखा हुआ है for the purpose of the taxation. वो क्या बोलते हैं कि अगर एक जॉइंट फैमिली, अगर एक अनडिवाइडेड फैमिली है तो वहां पे टैक्स कम लगता है, बट अगर एक फैमिली डिवाइड हो चुकी है तो वहां पे टैक्स इंडिविजुअली लगता है, इंडिविजुअल लगता है। For the taxation purpose a joint Hindu family is called a Hindu undivided family. It is different from the composite family, a creature of the custom and agreement, where two or more families agree to live and work together, pool their resources and throw their gates and labor into joint stock and should and shoulder the common risk. इसके लिए भी आपको एक अलग से केस लॉ मिलेगा which is a landmark judgment, जो मैं आपको ये चैप्टर खत्म होती है आपको दो केसेस करवाऊंगा। एक तो आपका क्या कि अगर दो विडोज हैं उनका अगर बच्चा होता है तो they can still continue with the Hindu joint family, and another is the common taxation के लिए। It is a unit and in all affairs are represented by its karta. अब हिंदू ज्वाइंट फैमिली में एक कंसेप्ट होता है कर्ता का। कर्ता कौन होता है? The top most member of the family, जिसको हम बोलते हैं common male ancestor. Common male ancestor. और कर्ता का तो आपको एक अलग से चैप्टर बनेगा जिसके ऊपर अलग से पांच या छह लेक्चर जाएंगे। कर्ता की रिस्पॉन्सिबिलिटीज, कर्ता के यहाँ पे वर्कलोड, उसकी ऑब्लिगेशन क्या है, एंड कर्ता की पावर्स, क्या क्या करता है कि यहाँ पे अंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी को आगे डिस्बर्स कर सकता है नहीं कर सकता, right. So it is a unit and in all affairs it is represented by its karta, right. तो मेन मेन जो पॉइंट्स थे जो आपको प्री के लिए याद रखने हैं, डिक्टेशन तो आपको देखो मिल चुकी है, तो अगर आपको हिंदू जॉइंट फैमिली के बारे में लिखना है तो ये पांच पॉइंट्स आपको लिखने होंगे, पांच या छह पॉइंट मैंने दिए। बट जो आपको मेन चीज कंसेप्ट के लिए ध्यान रखनी है वो क्या है, one is unmarried daughters are not part of the, unmarried daughters are part of the Hindu joint family.
The till she gets uh, married, she is part of the Hindu joint family. Married daughter ceased to be part of the Hindu joint family and they become the part of the Hindu joint family in their husband's family, right? Even after F dies, Hindu joint family continue. That is, क्या बोल रहे हैं यहाँ पे? Common male ancestor should be there at the existence of the joint family, but his continuation is not necessary. कि वो कंटिन्यू रहे, वो जिंदा ही रहे, वो जरूरी नहीं है। The only, the only cause जहां पे हिंदू जॉइंट फैमिली अगर खत्म हो सकती है, that is by partition. जब पार्टीशन होगा भाइयों में या फादर और बच्चे में, तब वहां पे हिंदू जॉइंट फैमिली को सेपरेट किया जाएगा, right. Now let me explain this, this point कि common male ancestor should be there at the existence, but उसकी कंटिन्यूशन यहाँ पे जरूरी नहीं होगी। और यहाँ पे सेकेंडली जो आगे हम बात करते हैं कि नेक्स्ट जनरेशन कैसे डेवलप होगी, एक बारी हमने पार्टीशन कर लिया, एक बारी अगर बच्चों में पार्टीशन हो गया तो क्या उनकी अलग से जॉइंट फैमिली नहीं बन सकती? वही बात कर रहा हूं, हम बोल रहे हैं यहाँ पे कि कॉमन मेल एंसेस्टर होना चाहिए for the joint Hindu family. Common male ancestor की अब डेथ हो गई है, अब बच्चों ने यहाँ पे क्या कर लिया, पार्टीशन कर लिया। मैंने क्या बोला, जैसे ही पार्टीशन किया तो क्या हो जाएगा, हिंदू जॉइंट फैमिली का जो स्टेटस है वो खत्म हो जाएगा। स्टेटस खत्म हो गया तो क्या अब इंडिविजुअली वो अपनी यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली नहीं क्रिएट कर सकते? They can, they can. Common male ancestor necessary for the existence of the Hindu joint family, but not for the continuation. Now there is a father and wife. अब इनकी हो चुकी है डेथ, इनकी डेथ हो चुकी है, बच्चे खड़े हैं यहाँ पे एस एंड एस वन, दो उनके लड़के थे। अब यहाँ पे पार्टीशन हो गया एस और S one, there is a partition between S and S one. The moment partition took place, पहले ये क्या थी, पहले ये क्या थी, ये क्या थी, एक हिंदू जॉइंट फैमिली। अब जैसे ही पार्टीशन हुआ ये अलग अलग हो गए, इवन दो इनकी शादी नहीं हुई, ये अलग अलग हो गए। अब ये अलग अलग जैसे हुए एस और एस वन, तो क्या हम इनको इंडिविजुअली हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट बोल सकते हैं? नहीं बोल सकते, because there should be at least two members, there should be at least two members. अब यहाँ पे कोई कॉमन मेल एंसेस्टर भी नहीं है, फादर की डेथ हो चुकी है। अब हम बात करेंगे कि भाई साहब जब एस की शादी हो गई, जब एस की शादी हो गई और उसके बाद उसके आगे बच्चे चल रहे हैं, तो क्या ये सारे हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट नहीं बनेंगे? क्या ये सारे यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट नहीं बनेंगे? हिज सन, उसका जो सन है, he will be the part of the Hindu joint family and also the wife of his son, because all the wives of all the male members in the family will be the part of Hindu joint family. Hindu joint family. तो ये भी जॉइंट फैमिली में हो गया, ये भी जॉइंट फैमिली में हो गया, और डॉटर भी होगी because still she is not married, अभी तक इसकी शादी नहीं हुई। एंड ऑल्सो एस भी होगा और डी भी होगी, जो उनके आगे बच्चों के यहाँ पे सबको हम बोल देंगे ये सारे all are part of the Hindu joint family. यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली की न्यू क्रिएशन हो गई। And in this case who is the common male ancestor? Mister S now.
Now S is the common male ancestor. समझ आई बात? उसी तरह से हम बात करते हैं यहाँ पे एस वन डब्ल्यू की। अब जब एस वन ने यहाँ पे शादी कर ली तो his wife will be the part of joint family. अब उसकी जॉइंट फैमिली में आ गई, उनके आगे बच्चे ये भी जॉइंट फैमिली में आ गए। अब ये जो ये बात की है मैंने, आप मुझे बताओ कि जब डॉटर की जब शादी हो गई, she have a husband now, और उसकी आगे दो डॉटर्स हैं, तो क्या ये जॉइंट फैमिली का हिस्सा बनेंगे? नहीं बनेंगे। After getting married, daughter is not the part of the Hindu joint family and she is now part of the Hindu joint family in her husband's family. तो ये यहां तक जो है this one, ये तो होगी हिंदू जॉइंट फैमिली, पर जो डॉटर की आगे फैमिली है वो हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट नहीं हो। क्लियर हुई बात? एक क्या समझा आपने यहाँ पे कि common male ancestor should be there at the existence of the joint Hindu family, but उसकी कंटिन्यूशन के लिए जरूरी नहीं है, उसकी कंटिन्यूशन के लिए जरूरी नहीं है। एंड ऑल्सो वंस अगर यहाँ पे पार्टीशन हो जाए, यहाँ पे इंडिविजुअल मेंबर्स भी हो जाए, तो वो आगे यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली अपनी बना सकते हैं by getting married and by having the sons and the daughters. तो उनके यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली चलेगी and then they will be the common male ancestors. Clear हुई ये बात आपको? Alright then moving ahead, see, so a Hindu joint family, so Hindu joint family is the one which originates from one common male ancestor who may be alive or dead, which means continuation के लिए जरूरी नहीं है, जो चाहे मर गया हो चाहे जिंदा हो अभी, after whom there has not been any partition in the family. क्या है यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली? एक कॉमन मेल एंसेस्टर था, उसकी चाहे डेथ हो गई चाहे वो लाइव है, बस सिंपल सी बात है कि अभी तक कोई पार्टीशन नहीं होना चाहिए। A Hindu joint family consists of a common male ancestor, his wife or lineal descendants, together with their wives, widows, unmarried daughters, and also the daughters of the also the daughters of the male descendants. जितनी भी daughters हैं घर पे जिनके अभी तक शादी नहीं, they will all be the part, wives उनकी part होंगी, except the except the married daughters. All the sons, whether natural or adopted, चाहे कोई बच्चा adopt किया गया हो चाहे वो natural हो, unmarried daughters, the wives of the sons and the women who are widows and or deserted. क्या बोले यहाँ पे? Who are widows or deserted. सुनो अब क्या है, फादर वाइफ और उनके यहाँ पे आगे दो बच्चे हैं। What happened, for some reason इस बंदे की यहाँ पे डेथ हो गई, एक बच्चे की यहाँ पे डेथ हो गई, so she is a widow, she is a widow. क्या अब ये इस, इस फैमिली की हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट नहीं है कि she will still be the part of the Hindu joint family, she will still be the part of the Hindu joint family even though उसके हस्बैंड की यहाँ पे डेथ हो चुकी है। She have a right to residence, she have a right to maintenance to be provided by this family.
इसकी फैमिली को उसको मेंटेनेंस भी प्रोवाइड करनी है और रेजिडेंस भी उसको प्रोवाइड करना पड़ेगा, and she will still be the still be the part of the Hindu joint family, right? So accepting the married daughters will be considered to be the part of the members of Hindu joint family up till whatever degrees of generation, up till whatever degrees of generation. कैसे? F, son, son 2, S3, S4, S5, S6, जितने मर्जी लिख लो इसको, S10, S11, S12, S13, daughter, all these persons are part of the Hindu joint family up till whatever degrees of generation. जितनी भी जनरेशन तक आप नीचे चले जाओ, ये सारे के सारे आपको हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट माने जाएंगे। बट जब हम कोपार्सनरी की बात करेंगे तब मैं आपको यहीं पे रोक दूंगा S four, F, S one, S two and S three. In fact यहां पे भी नहीं, एस थ्री पे रोक दूंगा। कैसे रोक दूंगा बताऊंगा, क्योंकि फर्स्ट जनरेशन ऐसी हो जाएगी। फर्स्ट जनरेशन यहाँ पे एफ को ही माना जाएगा और इसको आगे तीन जनरेशन और टोटल फोर जनरेशन को यहाँ पे हम कोपार्सनर बोलेंगे। बट अगर हम बात करें हिंदू ज्वाइंट फैमिली की, तो जितना भी नीचे चले जाओ, सौ पुश्तों को ले जाओ, सारी के सारी हिंदू ज्वाइंट फैमिली का पार्ट होंगे। क्लियर हुई बात? Moving ahead, see, all the members in the joint Hindu family does not have equal rights in the family property, does not have equal rights in the family property. अब जो सन्स का राइट है, आपका जो बच्चे का राइट है वो तो राइट अलग है। They can take the partition, they can they can go for the partition in the family कि हमें पार्टीशन करना है एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी का। बट जो वाइफ होंगी उसके पास पार्टीशन का राइट नहीं होगा। क्या डॉटर के पास राइट होगा पार्टीशन का? क्या डॉटर के पास पार्टीशन का राइट होगा? अब होगा। क्यों होगा? Because daughter is now considered as a coparcener. Coparcener का पूरा कंसेप्ट अभी समझेंगे। अब डॉटर जब से कोपार्सनर है, which means the moment she has taken birth, by birth she has a right in the ancestral property. अगर उसका भी एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में राइट है तो वो भी अपना पार्टीशन से अपना हक ले सकती है। तो पार्टीशन का राइट यहाँ पे बच्चों के पास है, बट वाइफ के पास नहीं होगा, वाइफ के पास राइट नहीं होगा। तो जो राइट्स होते हैं ज्वाइंट हिंदू फैमिली में बहुत सारे लोग हैं, बट उनके राइट्स डिफरेंस होते हैं। किसी के पास यहाँ पे पार्टीशन का राइट है, किसी के पास यहाँ पे रेजिडेंस का राइट है और किसी के पास यहाँ पे मेंटेनेंस का राइट है, right. All the members in the Hindu joint family does not have equal rights in the family property. Coparceners have an interest in the family property, that is the coparcenary property. Members other than the coparceners have a right to maintenance and the right of the residence in the joint family house. The existence of the common ancestor is necessary for bringing a joint family property, joint Hindu family into existence, whereas for its continuance, a common ancestor is not necessary.
कंटिन्यूएंस के लिए उसकी नेसेसिटी नहीं होगी। It does not become extinct, जो एक जॉइंट Hindu फैमिली है वो खत्म नहीं होती, और comes to an end when such common ancestor dies, that is when joint Hindu family continues unless till there is partition. जब तक पार्टीशन नहीं होता तब तक। I hope मैं जितना भी समझा रहा हूँ डीपली समझा रहा हूँ, आपको अच्छे समझ आ रहा है। और अगर आ रहे हैं ना तो आप लोग मुझे मेल पे बताओगे कि सर अब, अब सब कुछ अच्छे समझ आ रहा है, StudyIQ को मेल करोगे कि अच्छे समझ आ रहा है, there is no doubt. अगर है तो मुझे यहाँ पे टेलीग्राम पे आप बोलो, ठीक है जी। Only cause is the partition, जब यहाँ पे पार्टीशन होगा तभी ये जॉइंट Hindu फैमिली का कंसेप्ट नहीं, नहीं रहेगा, अदरवाइज पूरा का पूरा जॉइंट Hindu फैमिली चलती रहेगी। When the partition takes place, when the partition takes place in the family, the status of the joint family comes to an end, and again for a joint family to begin, there has to be common male ancestor after whom there has not been any partition. जो अभी हमने एग्जांपल देखा था, क्या एग्जांपल था? सी यहाँ पे इन this case यहाँ पे जब इनकी डेथ हो गई और इनमें पार्टीशन हो चुके हैं दोनों बच्चों में, तो इंडिविजुअल हो चुके हैं। For the existence of the new Hindu joint family उनकी यहाँ पे फैमिली होनी चाहिए, and there should be a common male ancestor again, because अभी ये दोबारा शुरू कर रहे हैं फॉर द एग्जिस्टेंस, कंटिन्यूशन नहीं कर रहे हैं। कंटिन्यूशन के लिए तो एक बार ही चाहिए था और चलती रहेगी अगर उनकी डेथ भी हो गई तो, बट अगर दोबारा कर रहे हैं हम यहाँ पे एक Hindu जॉइंट फैमिली की शुरुआत, तो he should be there, he should be there. I wrote site. So the existence of the, uh, where the partition has taken place in the family, the status of the joint family continues to an end, and again for a joint family to begin, there has to be common male ancestor whom after whom there has not been any partition. जिसके बाद कभी भी दोबारा पार्टीशन नहीं होगा, जब पार्टीशन होगा वापस से जॉइंट फैमिली हिंदू का स्टेटस खत्म हो जाएगा, right.
This is lecture number 5 of the series, and in the last lecture we have started with the concept of the Hindu joint family. कि Hindu जॉइंट फैमिली क्या होती है, क्या Hindu जॉइंट फैमिली के लिए कोई प्रॉपर्टी की एग्जिस्टेंस होना जरूरी है, क्या कोई प्रॉपर्टी की पोजेशन होना जरूरी है, क्या होती है Hindu joint family. We have seen that in the last class. But अभी आपका Hindu जॉइंट फैमिली का कंसेप्ट पूरा नहीं हुआ। मेनली मैंने आपको कल क्या कुछ बताया कि see Hindu joint family is something which covers everyone in the family, all the persons in the family up to whatever degree is the member of the Hindu joint family, except whom? There is only one exception and that is the married daughters. अगर एक बेटी की जब शादी हो जाती है, she ceases to be a member of the Hindu joint family and she becomes the member of the Hindu joint family in her husband's family. वो अपने हस्बैंड की जो फैमिली है, उसकी जो जॉइंट Hindu फैमिली चल रही है, उसमें वो मेंबर बन जाती है।
राइट? और हम यहां पे हिंदू जॉइंट फैमिली जो है, whether it is a creation by law और an agreement between the parties. क्या दो इंसान मिलके एक हिंदू जॉइंट फैमिली को एस्टेब्लिश कर सकते हैं? क्या हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि आप भी तीन लोग हो, मैं भी तीन, हम भी, मेरी फैमिली में तीन लोग हैं, ऐसे करते हैं, साथ में रहने लग जाते हैं और एक हिंदू जॉइंट फैमिली बनाते हैं? Is it possible with the agreement of the parties कि दो पार्टीज आपस में एग्रीमेंट करें? No. Hindu joint family is an creation of the law. Same as जो आपकी कोपार्सनरी का कंसेप्ट अभी मैं समझाऊंगा आने वाली वीडियोस में, coparcenary is also a creation of law. No member can become a coparcener or become a member of the Hindu joint family just by an agreement. एक हिंदू जॉइंट फैमिली है, एक ही यहाँ पे फैमिली के नीचे चल रही है। अगर उस फैमिली में कोई इंसान as a Hindu joint family enter कर सकता है तो how? There are only two ways to uh, for someone to become the member of the Hindu joint family. Is one is by adoption. अगर किसी बच्चे को अडॉप्ट कर रहे हो आप तो वो यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली का मेंबर बन जाएगा। And another is the wives of your son, जिसकी जो आप आपकी डॉटर इन लॉ होगी वो अपनी फैमिली को छोड़ के जब आपकी फैमिली में आएगी, she is to be the member of the Hindu joint family in her family and now she is a member of the Hindu joint family in her husband's family, right? Now we are going to talk about कि यहां पे हिंदू जॉइंट फैमिली में क्या कोई प्रॉपर्टी की एग्जिस्टेंस होनी जरूरी है। हमारे माइंड में जो मेन प्रिजम्पशन बन जाती है क्या है कि अगर यहां पे एक फैमिली साथ में रह रही है, मतलब Hindu joint family, it means they are living in the same house, वो एक ही घर में रह रही है। That is not true, even though property is an essential ingredient. Property होना बहुत जरूरी है जॉइंट फैमिली में, जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी होनी बहुत जरूरी है। बट अगर प्रॉपर्टी नहीं है दैट डज नॉट मीन कि यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली नहीं है। Even though they are living separately, even though they are worshipping separately or having their foods separately, that does not mean कि वो यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली नहीं है। Till there is partition, the only thing जो यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली को तोड़ सकते हैं, the only cause is the partition. जब यहाँ पे कोई पार्टीशन लेगा तब वहां पे वो हिंदू जॉइंट फैमिली ब्रेक हो जाएगी। और पार्टीशन कौन ले सकता है? क्या सारे के सारे मेंबर्स हिंदू जॉइंट फैमिली के यहाँ पे पार्टीशन ले सकते हैं? No, only the coparceners have the right to partition in the family. Coparceners में जो ancestral property में उनका हक होगा वो उस प्रॉपर्टी में वहां पे पार्टीशन ले सकते हैं। And who are all the coparceners? Coparceners कौन होते हैं अभी आपको मैं समझाऊंगा, बट अभी के लिए फोर्थ जनरेशन तक फादर और ग्रैंड, आप you, your father, grandfather and the great grandfather, ये जो चार जनरेशंस हैं ये यहां पे होती हैं आपके coparceners, and including daughters. After 2006 Amendment Act, even the daughters are the coparceners in the family. It means जैसे ही डॉटर पैदा हुई या जैसे ही कोई सन पैदा हुआ, it up till the fourth generation, that child will be having a right in the property from the date of the birth.
In fact not from the date of the birth, the moment that child is being conceived when she is in the mother's womb, जब वो अपने मदर की वॉर्म में होगी, at that time also she will be she will be a coparcener and she will get the right of that property because she or he is a coparcener. अब हम अगर हिंदू जॉइंट फैमिली की बात करते हैं, हमें यहां पे आज तीन प्रिजम्पशन समझनी होगी। We have to understand the presumptions of the Hindu joint family. See, India में क्या है ना, देखो अपना जो देश है यहाँ पे एक बेसिक प्रिजम्पशन जो सुप्रीम कोर्ट ने बनाई हुई है वो ये है कि अगर किसी फैमिली में पार्टीशन नहीं हुआ, अगर किसी फैमिली में पार्टीशन नहीं हुआ, then it is still presumed कि वो जो फैमिली है आज भी हिंदू जॉइंट फैमिली है। इवन दो दो भाई अलग अलग रहने लग गए, दो भाई अलग अलग रहने लग गए, बट उनमें कोई फॉर्मली कोई पार्टीशन नहीं हुआ, उसकी फैमिली अलग चल रही है, उसकी फैमिली अलग चल रही है, one is in the US and another is in Delhi, but उनमें कोई यहाँ पे लीगली यहाँ पे कोई पार्टीशन नहीं हुआ, till then also we will presume here that they are still the members of the joint Hindu family and they had a common male ancestor जो उनके ऊपर फादर थे। Even though father अब नहीं है, but common male ancestor की necessity होती है for the existence of the Hindu joint family, continuation के लिए जरूरत नहीं होती। फर्स्ट प्रिजम्पशन कि there is always a Hindu joint family unless and until it is presumed, क्या चीज कि यहां पे पार्टीशन हो चुका है। One thing. Now the thing is, once the partition is been done, आप बोलोगे कि सर ये पीछे आगे भी चल लो स्लाइड, पहले बोलने दो मुझे, सब कुछ समझ लो, उसके बाद तो मैं सब कुछ पढ़ाऊंगा इस स्लाइड्स में, राइट। और जो भी मैं बोल रहा हूं, I am repeating it again and again, you have to write that in the notebook. एक एक चीज आपको यहाँ पे नोटबुक में लिखनी है। Whatever I am writing, जो भी एग्जाम्पल दे रहा हूँ, ये फादर ये यूएस में था, वो दिल्ली में था, राइट इट डाउन। वीडियो को स्टॉप कर करके अच्छे से यहाँ पे एक एक चीज को नोट डाउन करना है। रजिस्टर भर लेना अपना, दो पेन लेकर बैठो अलग अलग कलर के, तभी आपको पता लगे कि डिक्टेशन पार्ट कौन सा था, पीपीटी में क्या लिखा हुआ था और सर ने अपने आप से क्या बताया था, उसको जब बाद में रिलेट करोगे। ऑलराइट, <clears throat> now let's see, पहली प्रिजम्पशन हमारी क्या होगी, that there is always a Hindu joint family. और Hindu joint family break breakdown कब होती है, जब यहां पे पार्टीशन होता है। अब हमने मान लिया कि ये भाई एक बार यहां पे पार्टीशन हो चुका है, अगर पार्टीशन एक बार ही हो चुका है, once there is partition, then then it will be presumed here that all the members of the Hindu joint family, जितने भी मेंबर्स हैं उस फैमिली में, they are all separated. मान लीजिए एक फैमिली में तीन बच्चे हैं, फादर हैं, तीन बच्चे हैं, और एक यहां पे बेटा बोल रहा है कि मुझे यहां पे पार्टीशन करना है, पार्टीशन कर लिया, पार्टीशन कर लिया। अब पांच साल बाद जो दूसरा बेटा है वो बोल रहा है कि मुझे अब पार्टीशन करना है, जो जो बाकी उसके फादर और जो तीसरा भाई था वो बोल रहा है कि पार्टीशन तो हो चुका है, पार्टीशन हैज ऑलरेडी बीन डन। तो वो बोल रहा है यहां पे कि नहीं, पार्टीशन उसने किया था, जो तीसरे वाला भाई था उसने पार्टीशन यहां पे किया था, वो अपना हक लेके गया था, हमारे में तो कोई पार्टीशन नहीं हुआ। No, at this point of time the presumption is that once the partition has been done, एक बार अगर पार्टीशन हो चुका है, then it is presumed here that कि सारी की सारी फैमिली में जो जो यहाँ पे को पार्टनर्स थे, because only coparceners have the right to partition, सब में वो यहाँ पे इंटरेस्ट उनका डिवाइड हो चुका है, दोबारा दोबारा आप नहीं कर पाओगे। Then the burden of proof will be upon you here, आपको, आपके ऊपर यहाँ पे बर्डन होगा टू प्रूव कि जब वो पांच साल पहले यहाँ पे पार्टीशन हुआ था, यहाँ पे पार्टीशन सिर्फ उसमें हुआ था और बाकी का सारा इंटरेस्ट हम तीनों में था, right. Now let's proceed. See, rules of the presumption in the Hindu joint family, wherein the joint family has come into existence. जब जैसे यहाँ पे एक joint family existence में आ जाती है, it shall be presumed, that is, it is a mandatory presumption. Mandatory presumption. It shall be presumed that such family will remain joint unless the contrary is proved. वो फैमिली ये प्रिज्म प्रिज्यूम कर लेगा, कोर्ट के ऊपर मैंडेटरी ये प्रिजम्पशन आ जाएगी क्या चीज की, कि भाई वो यहाँ पे एक हिंदू जॉइंट फैमिली ही है, वो यहाँ पे इंडिविजुअल फैमिली नहीं है, कल को जब कोई भी प्रॉपर्टी का केस उनके पास जाएगा, unless the contrary is proved. और मैंने आपको एक बार ही बताया था कि whenever you read the word proved, जब भी आप कहीं पे भी किसी प्रोविजन में कहीं पे भी आप ये वर्ड रीड कर लेते हो प्रूव्ड, ये आंखें बंद हो जाती है, इट मीन्स दिल से बोल रहा हूं, पूरा डीप होके एक एक कंसेप्ट समझा रहा हूं। प्रूव्ड जब भी आपको पढ़ने को मिल गया, इट मीन्स यहां पे हम बात कर रहे हैं बर्डन ऑफ प्रूफ की। और जैसे ही कोर्ट ने प्रिज्यूम कर लिया क्या चीज, that there is a Hindu joint family, it is a joint family, presume क्या है, shall presume, mandatory presumption. It means the burden of proof will be upon the opposite party who asserts here that the partition has already been done. जो यहाँ पे ये बोल रहा है कि पार्टीशन हो चुका है, ये हिंदू जॉइंट फैमिली नहीं है, उसके ऊपर बर्डन आ जाएगा ये प्रूफ करना क्या कि आपने यहाँ पे पार्टीशन एक बारी फैमिली में कभी ना कभी हो चुका है। One thing, that is the one who wants to assert the fact that the family is no more joint, the burden of proof lies on such person to prove that there has been a partition in the family under section 103 of the Indian Evidence Act. इसको रिलेट करना होगा आपको, इसको रिलेट करना होगा आपको कि यहां पे जो बर्डन ऑफ प्रूफ होगा it will go in 103 of the Indian Evidence Act to prove that the partition has taken place, the particular fact which is only known to that person, right? Moving ahead, see, अब आप बात सुनो, when the partition is done, see, now we have to go and see कि अब यहां पे आप बात सुनो कि मान लीजिए father and then there are
Three sons, S one, S two and S three, तीन लोग हैं और यहां पे फादर की एक अंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, फादर की एक यहां पे अंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी है, राइट। और हम मान लेते हैं ये जो प्रॉपर्टी है ये एक करोड़ की है, ये जो प्रॉपर्टी है ये एक करोड़ की है, अंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी। और ancestral property which means the coparcenary property, जैसे ही इनका बर्थ हुआ they have the right to right in that property and this interest fluctuates. मान लीजिए ये सबसे बड़ा बेटा है, ये उससे छोटा है, ये उससे छोटा है। जब फादर के पास ये अंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी थी और ये जब पैदा हुआ, ये जब पैदा हुआ it means इसके पैदा होते ही अंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में इसका राइट बन गया, पचास करोड़ इसका, पचास करोड़ पचास लाख इसका, पचास लाख फादर का। जब ये हुआ तो क्या हुआ, वन बाय थर्ड सबका हो गया एंड now they are four, तो सबका इंटरेस्ट क्या बन जाएगा, one fourth, one fourth, one fourth and one fourth, which means twenty five lakhs each, twenty five lakhs each. अगर ये पार्टीशन कर लेते हैं तो, अगर ये पार्टीशन कर लेते हैं तो, right. Now what happens, S three जो है, जो सबसे छोटा बेटा है S three, he claims partition. He says that I need my share in the property. Which property? Ancestral property. Separate property में वो शेयर नहीं मांग सकता, because separate property में राइट कब मिलता है, on the death of the father, अगर यहाँ पे सक्सेशन के साथ उसको प्रॉपर्टी मिल रही हो तो, राइट। इन दिस केस अगर एंसेस्ट्रल प्रॉपर्टी में because he have a right in this property by birth, then he can claim the partition. अब इसने यहां पे पार्टीशन मांग लिया, इसने यहां पे पार्टीशन मांग लिया और कोर्ट के थ्रू लीगली पार्टीशन हो गया, लीगली पार्टीशन हो गया। What happened, S three went to the USA, ये तो यहां पे चला गया यूएसए अपना पच्चीस लाख रुपए लेके। और ये जो तीन लोग थे, इन तीनों ने क्या किया, इसको पच्चीस लाख दे दिया अपने छोटे भाई को कि जाओ भाई आप अपनी जिंदगी जियो, जो भी आपने करना, आपको पार्टीशन करना ही है तो। They are still living in the same house, और इन्होंने आपस में अभी तक कोई भी यहां पे पार्टीशन नहीं किया, आपस में कुछ नहीं किया, बट यहां पे इसके साथ पार्टीशन हो चुका है, एस थ्री के साथ यहां पे पार्टीशन हो चुका है। Now the thing is, after five years, कुछ साल बाद ये एस टू बोलता है कि मुझे भी अब पार्टीशन चाहिए, मुझे मेरा शेयर दीजिए, मुझे मेरा शेयर दीजिए। तो ये भी चला जाता है कोर्ट में। अब जब ये कोर्ट में चला गया तो कोर्ट ने जब पूछा कि हम पहले तो प्रिज्यूम करेंगे, क्या फर्स्ट प्रिजम्पशन क्या है, that there is a Hindu joint family, that there is a Hindu joint family, अभी तक पार्टीशन नहीं हुआ। बट then फैमिली ने ये प्रूफ कर दिया, क्या चीज प्रूफ कर दी, that the partition has already been done, पांच साल पहले पार्टीशन हो चुका है, एक लीगल डॉक्यूमेंट है हमारे पास कि इस प्रॉपर्टी का पांच साल पहले पार्टीशन हो चुका है।
उस डॉक्यूमेंट में ये नहीं लिखा होगा कि भाई उस बंदे का हुआ है, सिर्फ प्रॉपर्टी का पार्टीशन हो चुका है, उस प्रॉपर्टी की वैल्यू जो उस दिन थी उसके अकॉर्डिंग यहां पे पार्टीशन हो चुका है, राइट। समझ आई बात? अब यहां पे the moment they have proved कि पांच साल पहले ये एक बारी पार्टीशन हो चुका है, it means the court shall presume what? Court क्या प्रिज्यूम कर लेगा यहां पे? That once the partition has been done, the partition has been done among all of them. सब सबके बीच यहाँ पे यहाँ पे पार्टीशन हो चुका है और सब लोग अपना 25-25 लाख लेकर अलग-अलग हो चुके हैं। It means the burden of proof will again fall on this person now as to to prove what? क्या प्रूव करेगा वो कोर्ट में जाके कि नो डाउट यहां पे तब पार्टीशन हो चुका था बट मुझे मेरा हिस्सा नहीं मिला था, मुझे मेरा हिस्सा नहीं मिला था, राइट। मूविंग अहेड, सी यहां पे, see the dictation part wherein wherein there has already been a partition, wherein there has already been a partition in the family, then the court shall presume, court shall presume यानी कि burden of proof की बात करेंगे। अगर आप मेरे सारे लेक्चर सुन लोगे ना, चाहे Hindu Succession Act, चाहे इंडियन एविडेंस एक्ट, चाहे इंडियन पीनल कोड, चाहे क्रिमिनल प्रोसीजर कोड, चाहे सीपीसी, व्हाटएवर एक्ट, चाहे इंडियन कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, मैं सब कुछ आपको पढ़ाऊंगा यहाँ पे, यूट्यूब पे भी लगा रहूंगा। आपको एक एक चीज बता रहा हूँ कि लॉ का ना एक एक फंडा आपको क्लियर हो जाएगा। कोई भी सेक्शन पढ़ोगे ना, अगर नेगेटिव वर्डिंग भी होगा तो आपको पहले ही समझ आ जाएगा कि नेगेटिव वर्डिंग से अगर सेक्शन शुरू हो तो मैं उस, मैंने उसको किस तरह से पढ़ना है। bare act को ना पढ़ने की जरूरत नहीं पड़ेगी, bare act को समझने की जरूरत पड़ेगी। लॉ के स्टूडेंट्स की जो मेन प्रॉब्लम है ना कि, और जिन्होंने लॉ नहीं की हुई और जो अभी भी लॉ करने आए, एक चीज ना उनके दिमाग में रहती है क्या कि रट्टे मारने पड़ते हैं अभी एलएलबी में, नहीं मारने पड़ते। Law is the only subject जहां पे आपको सब कुछ कंसेप्चुअल है, every single thing is conceptual. Only thing जो हम बोल सकते हैं रट्टा है वो सिर्फ ये है कि भाई कौन से सेक्शन में वो लिखा है, कि सेक्शन 103 में है या सेक्शन 5 में है, वॉट एवर। ओनली जो रट्टे मारने वाली चीज़ है वो सिर्फ सेक्शन के नाम, नाम नंबर, सेक्शन के नंबर है वो याद, याद करने वाले हैं। उसके अलावा लॉ में सब कुछ कंसेप्चुअल है, एक एक चीज आपको ज़्यादा समझ नहीं है। और जो सेक्शन नंबर भी हैं वो बहुत ईजिली याद हो जाते हैं। वंस जब आपके अंदर कंसेप्ट चले जाएंगे ना, वो आप बार बार ही अपने जो नोटबुक बनाओगे पढ़ोगे, ईजिली आपको समझ आ जाएंगे। Because सारे के सारे सेक्शन से इंपॉर्टेंट नहीं होते हैं। और जो आपको मैं यहाँ पे करवा रहा हूँ इस, इस क्लास में, it is important for the mains. Mains के लिए आपको इंपॉर्टेंट है। 95% आपका यहाँ पे मेंस का सिलेबस कवर हो जाएगा और 99% आपका प्री का सिलेबस भी कवर हो जाएगा। Because pre is what, pre is what, pre is just a part of the mains.
Pre is just a part of the mains. You have to just read the bare act and all these notes, and I am guarantee you कि आपका पेपर क्लियर हो जाएगा। ओनली थिंग आपको करना क्या होगा कि एक एक चीज को बार बार पढ़ना होगा और अपने दिमाग में रखनी होगी, right? So now the second presumption here is that wherein there has already been a partition in the family, wherein there has already been a partition in family, then the court shall presume that there was a complete partition, that there was a complete partition, and that is, that is every member of the family had separated. Every member of the family had separated, right? And this is a landmark judgment on this point. Captain Bhupinder Kumar Suri, Captain Bhupinder Kumar Suri versus Naresh Kumar Suri, 2017 Supreme Court judgment. Captain Bhupinder Kumar Suri versus Naresh Kumar Suri, 2017 Supreme Court judgment. Point number one, unless there is a partition, वही सेम चीज है जो भी आपको मैंने समझाई है, but don't just read it, write in the notebook. Unless there is a partition, there cannot be, there cannot be a presumption that, there cannot be a presumption that Hindu joint family, unless there is a partition, there cannot be a presumption that Hindu joint family ceases to exist. Hindu joint family ceases to exist even if, even if joint family comes to an end, even if joint property comes to an end. अगर यहाँ पे प्रॉपर्टी जो जॉइंट प्रॉपर्टी थी अगर वो खत्म भी हो गई, that does not mean कि हिंदू जॉइंट फैमिली वो सीज हो गई, वहां पे वो एग्जिस्ट नहीं करती। It's, it is still there. Property तो बाद में भी आ जाएगी, जब आप यहाँ पे और मेहनत करोगे, सारी फैमिली करोगे तो प्रॉपर्टी तो बाद में। और प्रॉपर्टी क्या है, अगर घर में एक बाइक भी है तो वो भी तो प्रॉपर्टी है ना फैमिली की, जॉइंट प्रॉपर्टी है ना। अगर एक थाली भी है, एक ही थाली में सारे लोग खाना खाते हैं, तो वो जो जॉइंट प्रॉपर्टी है ना वो भी तो, it means the Hindu joint family still exists. Point number two, the mere loss of the joint family property, the mere loss of the joint family property will not, will not sever the, sever the joint status of the family. The family will still continue to be joint. The family will still continue to be joint, and, and they can later on create a property by their own joint efforts, by their own joint efforts. A Hindu joint family, a Hindu joint family is a creation of law. A Hindu joint family is a creation of law Law का मतलब कि पार्टीज यहाँ पे मिलकर हिंदू जॉइंट फैमिली नहीं क्रिएट कर सकती। It is a creation of law. जैसे जैसे भगवान ने आपको आगे आगे आपकी लेगेसी को बढ़ाया, that is the Hindu joint family. The only exception is adoption and the marriage. अगर फैमिली में आपको कोई ऐड हो तो अडॉप्शन के साथ या फैमिली के साथ। Hindu joint family is a creation of law, that is it cannot be treated by the act of members, it cannot be created by the act of the members or an arrangement between the parties. The only exception being marriage and adoption. The only exception being marriage and adoption. अगर ये एक फैमिली है, ये है हिंदू जॉइंट फैमिली, एक फैमिली है और उनके एक बेटा एक डॉटर है। Now he adopts S one, वो यहाँ पे एस वन को भी अडॉप्ट कर लेता है, तो क्या एस वन भी फैमिली का पार्ट नहीं बन जाएगा? इवन दो एस वन किसी कहीं और से उसने अडॉप्ट किया है, and he will also become the member of the Hindu joint family. And also I should tell you here, even an adopted child, whether it be the son or the uh, girl, son हो या यहाँ पे डॉटर हो, दोनों यहाँ पे को पार्टनर भी होंगे, चाहे वो अडॉप्टेड चाइल्ड है, राइट, को पार्टनर भी होंगे, हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट तो होंगे ही होंगे। अनदर थिंग is जो यहाँ पे था कि इसकी जो वाइफ आएगी, इसकी जो आगे वाइफ आएगी, वो भी इसकी फैमिली में हिंदू जॉइंट फैमिली का पार्ट बन जाएगी। यही जो एक्सेप्शंस हैं, right. Point number four, Hindu joint family is a normal condition of the Hindu society. Hindu joint family, Hindu joint family is a normal condition, is a normal condition of the Hindu society, that is, that is, unless the contrary is proved, unless the contrary is proved, the family is still presumed to be Hindu joint family. The family is still presumed to be Hindu joint family. The presumption of jointness, the presumption of jointness remain रहती भी है and it continues till there is partition in the family. Remains and continues till there is partition in the family.
और आज से हम यहाँ पे Hindu Succession Act की केस लॉ सीरीज भी शुरू कर रहे हैं। Hindu Succession Act की we will cover around 40 cases, जहां पे पूरा सक्सेशन एक्ट मैं आपको समझा दूंगा। सक्सेशन एक्ट में हम सब कुछ कवर करेंगे, including the female succession and the male succession and also the part of the partition. जो पार्टीशन का पार्ट भी है सक्सेशन के साथ, वो भी हम इसको डील करेंगे एंड सब कुछ यहाँ पे हम समझ जाएंगे through the case laws. Supreme Court की legal observation, the journey of the legal mind कि एक फैक्ट से लेकर डिसीजन तक कैसे पहुंचना है, लॉ को किस तरह से अप्लाई करना है, we will understand everything in this case law series, right. So आज जो यहाँ पे टॉपिक करने वाले हैं हम, we are going to see कि भाई एक जॉइंट हिंदू फैमिली की प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स किस तरह से लगता है।
क्या प्रिंसिपल है और अगर एक सोल सर्वाइविंग कोपार्सनर रह गया तो उसकी प्रॉपर्टी पे जो टैक्स लगेगा एज एन इंडिविजुअल प्रॉपर्टी लगेगा या फिर जॉइंट हिंदू फैमिली प्रॉपर्टी के ऊपर लगेगा, राइट। सो केस का यहाँ पे नाम है आपका commissioner of income tax versus Gomidali Lakshmi Narayan 1973 Bombay high court judgment. See what is Hindu joint family? Hindu joint family क्या होती है? See, a Hindu joint family, according to the Mitakshara law, consists of a persons lineally ascended from a common male ancestor. एक कॉमन मेल एंसेस्टर है और उसके नीचे जितनी भी उसकी फैमिली है उसको हम यहाँ पे हिंदू जॉइंट फैमिली मानेंगे, including his sons, son, wife, daughter and everyone. जितने भी यहाँ पे नीचे बच्चे जा रहे हैं, कोई डिग्री भी नहीं है यहाँ पे, जितने भी यहाँ पे लोग होंगे, even the adopted son, even the daughter in law, all are part of the Hindu joint family, right. But यहां पे जो टैक्स की बात करते हैं ना, तो इनकम टैक्स में जो वर्ड यूज था वो था वर्ड यहां पे Hindu undivided family. As per section 2 clause 31 of the income tax act, wealth tax में यहां पे हिंदू जॉइंट फैमिली वर्ड नहीं यूज था, the word use was the Hindu undivided family, जिसके कारण यहां पे कुछ कंफ्यूजन क्रिएट हो रही थी कि टैक्स अब किस तरह से लगेगा। अगर एक जॉइंट फैमिली है, जो बेसिक प्रिंसिपल आपका क्या है, अगर एक जॉइंट फैमिली है उसकी एक प्रॉपर्टी है पूरी फैमिली की और घर पे तीन तीन चार को पार्टनर्स हैं, तो जो प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगेगा एज अ यूनिट लगेगा, एज अ यूनिट टैक्स लगेगा और टैक्स रिजेम्पशन ज्यादा हो जाएगी, यहाँ पे टैक्स कम लगेगा, राइट। बट अगर प्रॉपर्टी पूरी सिर्फ एक ही बंदे की है, यानी कि अगर there is only sole surviving coparcener, एक ही इंसान की है, then it will be considered to be his separate property, तो उसको हम उसकी सेपरेट प्रॉपर्टी मान लेंगे और वहां पे टैक्स ज्यादा लग जाएगा। तो इस केस में वही हुआ था कि एक्चुअली में होना क्या है। First of all let us understand the principle. The basic principle of taxation is that when a person has absolute power of disposition, मान लेता हूं कि भाई ये सारी प्रॉपर्टी है और सिर्फ इसका ओनर मैं ही हूं, मेरे पास एब्सोल्यूट पावर है इस प्रॉपर्टी को जो मैं करना चाहूं करूं, बेच दूं, रखूं, कुछ भी करूं मैं उसके ऊपर, I am the absolute owner. So अगर यहां पे मैं एब्सोल्यूट ओनर हूं तो यहां पे प्रिंसिपल क्या बोलता है, that this property will be taxed as an individual property, that this person alone is the owner of this much of the property, तो इंडिविजुअल प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगेगा जो कि ज्यादा होता है। बट अगर यहां पे सेम प्रॉपर्टी अगर मैं बोलूं कि मेरी नहीं है, मेरी पूरी हिंदू ज्वाइंट फैमिली की है, तो हिंदू ज्वाइंट फैमिली में तो 10 लोग हो सकते हैं, 5 लोग हो सकते हैं, then that the tax will be awarded as per the unit. Unit के अकॉर्डिंग यहां पे टैक्स लगता है, which will be which is less than the individual tax, right. See where however there is no such power and the property in the hands of an individual has other claims. अगर एक प्रॉपर्टी है उसके और भी हायर्स हैं that is subject to the rights of the other family members, then this property is taxed as a joint property of the Hindu property and a large tax exemption is allowed in the later case.
The more liberal allowance is presumably given because the whole income of the family would not go to one individual but a small portion only for each member. और ये जो लिबरल प्रिजम्पशन में क्यों है? अगर एक ही इंसान की पूरी प्रॉपर्टी है तो सब कुछ उसके हाथ में आ रहा है तो टैक्स ज्यादा लग रहा है, बट अगर उसका स्मॉल स्मॉल पोर्शन पूरी फैमिली में जा रहा है तो टैक्स कम लगेगा, राइट। तो यहां पे बेसिक प्रिंसिपल यही है कि अगर आपको सिर्फ यही समझना है कि अगर someone has an absolute power of disposition, कि वो प्रॉपर्टी का कुछ भी कर सकता है, उसको बेच सकता है, किसी से उसको पूछने की जरूरत नहीं है, तो उसकी प्रॉपर्टी के ऊपर इंडिविजुअली टैक्स लगेगा, which is above the Hindu joint family property tax, right. Now the facts of this case are like this. There was a Hindu joint family, there was only son, his wife and the mother. Father थे, फादर की डेथ हुई, अब कौन कौन रह गया? मदर है उसकी खुद है और उसकी वाइफ है। यहां पे कोपार्सनर्स कौन है, प्रॉपर्टी किसकी है? अगर एक यहां पे फैमिली प्रॉपर्टी है, कोपार्सनरी प्रॉपर्टी है, तो फादर की डेथ के बाद क्या मदर के पास प्रॉपर्टी जाती है? नहीं जाती। क्या वाइफ के पास प्रॉपर्टी जाती है? नहीं जाती। मैं I am talking about the coparcenary property, not the separate property. Separate property wife के पास जाती है। यहां पे जो कोपार्सनरी प्रॉपर्टी है वो किसके पास जाएगी? The property will be gone to only with the son of the father. Now he is the sole surviving coparcener of the property. So a Hindu undivided family is taxed as a unit. अगर यहां पे अब जितनी भी ये प्रॉपर्टी थी, मान लीजिए यहां पे पांच घर थे, पांच घर थे, now he is the sole surviving coparcener of the property father की डेथ के बाद। तो ये जो प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स कैसे लगेगा? क्योंकि he is a sole surviving, यहां पे commissioner of the income tax बोल रहा है कि यहां पे हम इंडिविजुअल टैक्स लगाएंगे because he have the power to dispose the property. पूरी पावर उसी के पास है, प्रॉपर्टी को किसी मर्जी तरह से यहां पे डिस्पोजिशन कर दे। बट यहां पे ये बोल रहा है कि नहीं, ये एक हिंदू ज्वाइंट फैमिली प्रॉपर्टी है और इसके ऊपर टैक्स लगना चाहिए एज अ यूनिट। मैं अपनी मदर को भी संभालता हूं, अपनी वाइफ को भी संभालता हूं, और ये जो प्रॉपर्टी है ये को पार्सनरी प्रॉपर्टी है, मेरी कोई सेपरेट प्रॉपर्टी नहीं है। अगर सेपरेट प्रॉपर्टी होती तो यहां पे मैं बोल देता कि आप इंडिविजुअली टैक्स लगाओ, बट यहाँ पे कोपार्सनरी प्रॉपर्टी है, मेरे फादर से मुझे आई है, तो इसके ऊपर as a Hindu unit, Hindu unit की तरह प्रॉपर्टी लगाओ, टैक्स लगाओ, right. So the issue here is, the issue was whether the property in the hands of the sole surviving coparcener should be taxed as an individual property or that of the Hindu undivided family. So first of all तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने समझाया कि सी, पहले आप कंटेंशन देखिए, यहाँ पे वेल्थ वालों की, इनकम टैक्स कमिश्नर की क्या क्या कंटेंशन थी। One contention that it was contended that the expression Hindu undivided family, ये एक्सप्रेशन कहां पे था? इनकम टैक्स एक्ट में, आईटी एक्ट में ये एक्सप्रेशन यूज था, बट यहाँ पे Hindu Succession Act में क्या यूज होता है? हिंदू ज्वाइंट फैमिली। और यहाँ पे जो यहाँ पर किया था Hindu undivided family as used in the revenue statutes indicates that it must consist of at least two members, that is there should be two coparceners.
यहां पे वो कंटेंशन लगाते हैं कि ये जो वर्ड यूज है ना Hindu undivided, Hindu undivided family revenue acts में, आईटी एक्ट में, इट मींस अगर यहां पे दो या दो से ज्यादा कोपार्सनर्स हैं तभी उसको हम अनडिवाइडेड फैमिली मानेंगे, and then we will tax that property as a Hindu joint family tax. But अगर यहां पे एक ही इंसान है तो हम उसको क्या मानेंगे कि ये प्रॉपर्टी उसकी पर्सनल है और हम इंडिविजुअल टैक्स लगाएंगे। And another contention was that the excessive of the sole surviving coparcener and therefore free to deal with the property in any way which he liked. वो अकेला बंदा है, he the sole surviving coparcener, वो प्रॉपर्टी का जो मर्जी कर सकता है, तो ये प्रॉपर्टी होगी एज एन इंडिविजुअल टैक्स लगना चाहिए। That was the contention of the income tax officer, right. Now we have to see the observation. First of all तो यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट एक चीज समझाता है कि जो दो वर्ड्स है ना, Hindu joint family and Hindu undivided family, there is no difference in that. Just because this word is written differently in another statute, अगर रेवेन्यू एक्ट में, आईटी एक्ट में यहाँ पे वर्ड अलग से अलग से लिखा हुआ है, that does not mean ये हिंदू जॉइंट फैमिली की बात नहीं कर रहा। The court observe that in the reason, in the recent decision of the Narendra Nath versus commissioner, commissioner tax, यहाँ पे that the expression Hindu undivided family in the Wealth Tax Act used in a sense in which a Hindu joint family is understood. जिस तरह से हम हिंदू जॉइंट फैमिली को अंडरस्टैंड करते हैं उसी तरह से हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का कंसेप्ट भी है, and it is same, right. तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो अगर यहां पे हिंदू जॉइंट फैमिली ही प्रूफ हो जाए तो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली का तो कंसेप्ट भूल जाओ, तब उसको हम एज अ यूनिट ही टैक्स लगाएंगे। अब हिंदू जॉइंट फैमिली क्या होती है, that is what we have to seen कि अगर एक सोल सर्वाइविंग कोपार्सनर है तो उसको अब हम हिंदू जॉइंट फैमिली बोल सकते हैं, नहीं बोल सकते। कौन कौन है यहाँ पे? एक कोपार्सनर है सन और उसकी वाइफ और उसकी मदर है, they are not both coparceners, वो दोनों यहाँ पे कोपार्सनर्स नहीं है। और आपके पास एक क्वेश्चन है यहाँ पे जो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताओगे कि सुप्रीम कोर्ट ने रिसेंटली यहाँ पे एक जजमेंट आई थी section 6 of the Hindu succession act के ऊपर, that even the daughters are the coparceners. वो जजमेंट का क्या नाम है वो मुझे आप लोग कमेंट बॉक्स में बताओगे, right. But in this case यहाँ पे कोपार्सनर कौन था? Only the son. See, the court observe that under the Hindu law the sole surviving coparcener has wider powers to deal with the property. कि जो हिंदू जॉइंट फैमिली है, no doubt sole surviving coparcener है वो, he have the right to deal with the property in any way, जब तक कोई और कोपार्सनर नहीं आता। बट जो यहां पे राइट्स है ना उसके, he have the right to maintain and liable other members of the Hindu joint family. अगर इतनी बड़ी फैमिली है और वहां पे जितने भी लोग हैं, यहां पे सिर्फ एक ही बंदा है जो सोल सर्वाइविंग कोपार्सनर है, दैट डज नॉट मीन कि वो प्रॉपर्टी का कुछ भी कर लेगा, उसके पास राइट है, उसके पास वाइड पावर्स है, but that power is subject to the liabilities and the maintenance which we have to given to the other family members.
तो अगर ये अदर फैमिली मेंबर्स को भी सब कुछ प्रोवाइड कर रहा है, that means it is a Hindu joint family property. Even though is a sole surviving coparcener, उसको यहाँ पे मैरिज के एक्सपेंसेस देखने पड़ते हैं एंड मेंटेनेंस के एक्सपेंसेस देखने पड़ते हैं, और यहाँ पे अडॉप्शन का भी पंगा होता है। So there can be a joint family consisting of a male coparcener and a widow of a coparcener. कैसे? अगर एक ही कोपार्सनर उसकी विडो है तो यहाँ पे जॉइंट फैमिली कैसे हो सकती है? या फिर सिर्फ दो विडोज हैं, घर पे कोई भी कोपार्सनर नहीं है, तो क्या वहां पे हिंदू जॉइंट फैमिली बन सकती है? There is a law. कैसे? अडॉप्शन करने से। यहां पे हस्बैंड एंड वाइफ हैं and husband is a coparcener मान लिया, तो इस फैमिली में अगर इनको एक और कोपार्सनर चाहिए तो क्या ये अडॉप्शन नहीं कर सकते? क्या ये अडॉप्शन नहीं कर सकते? एंड जैसे ही अडॉप्शन कर ले दो सर्वाइविंग कोपार्सनर्स हो गए। मान लिया दो विडोज हैं, दो विडोज हैं जो घर पे रह रही हैं, they can adopt a child and the moment they have adopted a child there is a coparcener. Adoption करके जो भी बच्चा आता है he is a coparcener, he और she both is a coparcener, right? There can be a joint family consisting of a single male member, single male coparcener and a widow of a coparcener, and there can also be a joint family where there are only two widows. Kaise? By adoption. The rule is that even on the death of the sole surviving coparcener, the joint family does not come to an end so long as it is possible in the nature or in law by adoption to add a male member to its, to its family. अब ये जो मेल मेंबर यहाँ पे लिखा हुआ है कि सिर्फ मेल मेंबर ही ऐड करने से यहाँ पे सोल सर्वाइविंग कोपार्सनर होगा, ये इसलिए लिखा हुआ है because this case is of the long back 1970 Supreme Court. यहाँ पे एज अ मेल मेंबर को आप काट के आप as a male and female member लिख सकते हो, because आपको जजमेंट मुझे बतानी है यहाँ पे कमेंट सेक्शन में that female every daughter is a coparcener now, कब से, which from which year and through which judgment, right. So see, अगर यहाँ पे दो विडोज भी हैं और किसी को भी अडॉप्ट करते हैं, be it a male child be it a female child, that will be a, that he or she will be a coparcener, and जैसे ही यहाँ पे कोपार्सनर आ गया it means there is a Hindu joint family. So in this case यहाँ पे सुप्रीम कोर्ट ने ऑब्जर्व किया that when there is a joint family consisting of that, that the joint status of the family does not come to an end merely because for the time being there is only one male member of the family who is in the possession of the family property. Just because यहाँ पे फैमिली में एट प्रेजेंट सिर्फ एक ही कोपार्सनर है, that does not mean कि अब इस प्रॉपर्टी को हम हिंदू जॉइंट फैमिली प्रॉपर्टी नहीं मानेंगे, because in any case यहाँ पे लॉ उनको अलाउ करता है कि that they can adopt any child at any point of time. So the property in the hands of the sole surviving coparcener would be taxed as that of the Hindu undivided family. So even though in this case यहाँ पे कौन कौन था, अ सन, उसकी वाइफ और उसकी mother, so there was only one coparcener, there was only one coparcener. तो बट ये जो आपस में बाकी सब भी थे उनको मेंटेन करने, Even though that person have the right कि वो प्रॉपर्टी को डिस्पोज ऑफ कर सकता है, he have that right, उसके पास ये ज्यादा राइट्स हैं, but that is subject to the rights of the maintenance liability which he have towards the family, right. So in this case यहां पे प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगेगा as an Hindu undivided family, और यहां पे अगर हिंदू अनडिवाइडेड फैमिली की तरह टैक्स लग रहा है तो यहां पे टैक्स कम लग रहा है, और अगर इंडिविजुअल प्रॉपर्टी के ऊपर टैक्स लगता है तो टैक्स ज्यादा लगता है। तो आई होप ये केस आपको समझ आ गया होगा। It is a very important judgment for the part of the Hindu Succession Act. Succession Act के एक ही जजमेंट है जिसको हम यहाँ पे टैक्स के साथ भी पढ़ते हैं, उसके बाद पूरा सक्सेशन एक्ट का अलग ही कंसेप्ट चलता है, which you will understand through the legal judgments of the Supreme Court and High Court through this in this series.